जय भारत एवरीवन। आज का टॉपिक है Angle Bisectors। दो लाइन अगर इंटरसेक्ट कर ले, कर जाते हैं तो उनके बीच का कोई ना कोई एंगल बनेगा। एंगल बन गया मतलब उसका बाइसेक्टर डिफाइन होगा। और दो लाइन इंटरसेक्ट होने के लिए जो कंडीशन थी, और कंडीशन क्या थी, अगर समझो मान लेते हैं कि लाइन वन ये है, लाइन टू अगर ये होता है, तो ये दोनों लाइन अगर, अ, इंटरसेक्टिंग होने के लिए, मतलब ये पैरेलल लाइंस नहीं होना चाहिए। और उसके लिए क्या कंडीशन थी कि इसका जो एक्स का जो रेशियो आएगा, एक्स के कोएफिशिएंट का रेशियो आना चाहिए और वाई के जो कोएफिशिएंट का रेशियो आना चाहिए, दोनों का रेशियो सेम नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा हो जाता है तब जाके ये लाइंस क्या होते हैं कि इंटरसेक्टिंग लाइंस होते हैं। और ऐसा है मान के चलते हैं कि ये दोनों लाइन इंटरसेक्टिंग है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये सिनेरियो बन जाएगा कि दो लाइन इंटरसेक्ट हो गए। ये देखो, ये लाइन जो ये सी लाइन है और जो ये बी लाइन है वो ये पॉइंट के ऊपर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो अगर मुझे क्या चाहिए, इसका अगर Angle Bisector चाहिए, है ना, जैसे मान लेते कि ये तुम्हारी एक Straight Line है और इधर एक Straight Line बन गई, तो इन दोनों से, इन दोनों के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पे जो एंगल बन रहा है, ये जो एंगल बनेगा ये वाला, यहाँ पे मुझे क्या चाहिए, इसका जो है Angle Bisector चाहिए। Angle Bisector का मतलब ये हुआ कि ये जो टोटल एंगल है उसको आधे आधे पार्ट में डिवाइड करने वाले Straight Line का इक्वेशन। तो ये टोटल अगर थीटा होगा या फिर टू एक्स होगा तो ये एक्स होना चाहिए और ऊपर वाला एक्स होना चाहिए। तो इस लाइन का मुझे इक्वेशन चाहिए, ये बी वन में बोल रहा हूँ इसको, ठीक है। और दूसरा एक, दूसरा एक एंगल बनेगा ये वाला इधर वाला, तो इसका भी अगर मुझे Angle Bisector निकालना है, ये टोटल जो एंगल होगा इसका भी मुझे क्या करना है, इसको भी आधे आधे पार्ट में डिवाइड कर देना है। तो ये होगा हमारा इसका Angle Bisector इस वाला। तो इस ये दोनों के इक्वेशन चाहिए हमको, बी वन और बी टू के इक्वेशन चाहिए, जबकि ये जो एंगल है वो आधे आधे पार्ट में डिवाइड कर लेना चाहिए इसको। तो ये इक्वेशन कैसे निकालेंगे, तो क्या प्रॉपर्टी होती है इसमें, देखो अगर ये Angle Bisector है तो इसका मतलब ये एंगल और ये एंगल अगर इक्वल है तो इसका हर एक पॉइंट, इस लाइन के ऊपर का हर एक पॉइंट वहाँ उस पॉइंट से लेकर इस एल वन लाइन तक का डिस्टेंस, मतलब ये लाइन तुम्हारा एल वन है, ये लाइन तुम्हारा एल टू है, तो ये जितना डिस्टेंस होगा ना उतना ही ये डिस्टेंस होना चाहिए। मतलब इस लाइन के ऊपर के हर एक पॉइंट से, इस लाइन के ऊपर के हर एक पॉइंट से अगर मैं डिस्टेंस ले लेता हूँ एल वन और एल टू का, वो हमेशा इक्वल आना चाहिए। ये प्रॉपर्टी होती है Angle Bisectors की, ठीक है। एक तो ये पहली बात। दूसरी बात क्या होगी, अगर जो भी दो लाइन इंटरसेक्टिंग हो रहे और मुझे वो, मैंने अगर उनके Angle Bisector निकाल दिया तो ये हमेशा ही परपेंडिकुलर होंगे, हमेशा ही परपेंडिकुलर होंगे, बराबर है क्या। मतलब ये बी वन बी टू जो है ये हमेशा ही परपेंडिकुलर होंगे। ये तुम्हारे जो बेसिक लाइन्स है, मतलब कौन से, एल वन एल टू परपेंडिकुलर होने दो या फिर नहीं होने दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
उसके जो बाइसेक्टर्स होंगे हमेशा ही राइट एंगल ट्रायंगल में इंटरसेक्ट करेंगे, ठीक है। इसका मतलब अगर बी वन का तुमको स्लोप मालूम है तो बी टू का स्लोप ऑटोमेटिक मिल जाएगा, या फिर कैलकुलेट करते वक्त अगर, अगर तुमको बी वन का स्लोप मतलब बी वन का इक्वेशन आ गया और बी टू का इक्वेशन जब निकालते वक्त तुमको क्रॉस चेक करने में भी आएगा कि ये दोनों लाइन परपेंडिकुलर अगर आ जाते हैं तो जाके तुम जो कैलकुलेशन कर रहे हो वो सही है, अदरवाइज कहीं ना कहीं तुम्हारा रॉन्ग हो चुका है, ये तुमको समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो ये है हमारा Angle Bisector, जिस जो क्या होता है, फिर से एक बार, ये जो पॉइंट ऐसे पॉइंट का लोकस है जहाँ से ये एल वन और एल टू लाइन के बीच का जो डिस्टेंस आएगा वो इक्वल आना चाहिए। तो बस यहीं से हम लोग इसका इक्वेशन बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख लो, ये जो पी पॉइंट है इसका मतलब ये Angle Bisector के ऊपर अगर है तो ये जो पी पॉइंट का डिस्टेंस, ये जो एसी लाइन के, एसी लाइन तक का कितना आएगा, पी एन आएगा, मतलब परपेंडिकुलर डिस्टेंस ही लेते हैं बाय डिफॉल्ट हम लोग। और ये भी लाइन तक का डिस्टेंस कितना आएगा, ये पी एम आना चाहिए। अगर ये दोनों इक्वल आते हैं, P N equals to P M को अगर मैं इक्वल करूंगा तो जो पी पॉइंट का लोकस होगा वो क्या होगा, Angle Bisector होगा। अब ये डिस्टेंस को कैसे इक्वल किया जाए, अब ये डिस्टेंस को इक्वल करने के लिए देखो ये पी पॉइंट तो एक्स कॉमा वाई है, तो ये P N distance, P N distance कैसे निकलेगा, ये निकलेगा ऐसे, ये वन इंटू एक्स होगा प्लस होगा बी वन इंटू होगा वाई और प्लस होगा C one, total divided by under root of कितना आना चाहिए, ए वन का स्क्वायर प्लस हो जाएगा बी वन का स्क्वायर और इसका मैग्नीट्यूड। ये हो गया तुम्हारा पी वन डिस्टेंस। ये किसके बराबर होना चाहिए, ये बराबर होना चाहिए पी एम के बराबर, मतलब इस डिस्टेंस के बराबर होना चाहिए। तो पी पॉइंट से लेकर इस लाइन तक का जो डिस्टेंस आएगा कैसे डिफाइन करेंगे हम लोग इसको, ये टू एक्स प्लस हो जाएगा बी टू वाई प्लस हो जाएगा सी टू और टोटल डिवाइड बाई कितना आना चाहिए, अंडर रूट ऑफ हो जाएगा ये टू का स्क्वायर प्लस हो जाना चाहिए बी टू का स्क्वायर। तो बस ये होगा तुम्हारा डिस्टेंस, ये पी एम। तो ये दोनों जब इक्वल करेंगे तब जाके क्या जो है दो इक्वेशंस आएंगे। क्यों दो इक्वेशंस आएंगे, देखो मॉड दिख रहा है आपको, मॉड को उड़ाने के लिए हम क्या करेंगे, एक बार प्लस लगाएंगे एक बार माइनस लगा देंगे, तो उसके हिसाब से यहाँ पे ये कंडीशन आ जाएगी, मतलब A one X plus B one Y plus C one divide by A one का स्क्वायर प्लस बी वन का स्क्वायर इक्वल्स टू हो जाएगा प्लस और minus A two X plus B two Y plus C two divided by A two का स्क्वायर प्लस बी टू का स्क्वायर। और यहाँ पे मॉड उड़ा के हम लोग प्लस और माइनस लगा देंगे, तो ये एक बार हमने प्लस ले लिया तो ये इक्वेशन बनेगा और एक बार माइनस ले लिया तो दूसरा इक्वेशन मिलेगा। एक इक्वेशन इसका कहलाएगा और दूसरा इक्वेशन इस बाइसेक्टर का होगा, ठीक है। अब कौन सा इक्वेशन किस बाइसेक्टर का होगा, मतलब प्लस लेने से इसका इक्वेशन आएगा या फिर इसका इक्वेशन आएगा, मतलब यहाँ पे प्लस लेने से, इस जगह पे प्लस लेने से इसका इक्वेशन आएगा या इसका इक्वेशन आएगा, वो हम लोग आगे डिसाइड करेंगे अभी। मतलब एक्यूट Angle Bisector का क्या होगा, ऑब्ट्यूस Angle Bisector क्या होगा, वो तो हम लोग आगे डिसाइड करेंगे, लेकिन दो इक्वेशंस आ जाएंगे ये आपको यहाँ से पता चल जाना चाहिए। तो दो इक्वेशन से किसका होगा, एक किसका होगा।
ठीक है, समझ में आ रही बात आपको? बस दो डिस्टेंस को इक्वल कर देना है। ये बाइसेक्टर्स हमेशा ही परपेंडिकुलर होंगे, ये भी ध्यान रखना आप। ओके, अब हम डिसाइड कर लेते कि ये एक्यूट Angle Bisector क्या होगा, इसका ऑब्ट्यूस Angle Bisector क्या होगा। ठीक है, तो तीन मेथड है हमारे पास एक्यूट Angle Bisector और ऑब्ट्यूस Angle Bisector डिसाइड करने के लिए। पहला मेथड है, हम दोनों के बीच का एंगल देखेंगे, मतलब किसके बीच का, बाइसेक्टर और एक लाइन के बीच का एंगल ढूंढेंगे, चेक करेंगे कितना आ रहा है। अगर वो 45 डिग्री से कम आता है, क्यों? देखो अगर ये टोटल मतलब क्या होना चाहिए कि Angle Bisector अगर होगा तो कैसे होगा, एक तो दो एंगल जो बनेंगे, मतलब ये दो एंगल जो बन सकते हैं। अगर हमने क्या किया कि Angle Bisector अगर बना रहे किसके बीच का, चलो ये दो परपेंडिकुलर लाइन है, अगर इसके Angle Bisector बना लेते हैं हम लोग तो क्या होगा कि ये दोनों के बीच का अगर एंगल 90 डिग्री है तो इसमें एक्यूट Angle ऑब्ट्यूस Angle को तो बन ही नहीं सकता ना। तो इसका मतलब इस वाले केस की बात नहीं चल रही है, हम जो भी बात कर रहे हैं किसके लिए बात कर रहे हैं, अगर दो नॉन परपेंडिकुलर लाइंस होते तो, तो की बात चल रही है, तो उस वाले में डेफिनेटली एक ऐसा होगा कि एक एंगल 90 से कम होगा और एक 90 से ज़्यादा होगा। ठीक है, तो 90 से जो कम होगा वो तो एक्यूट एंगल होगा, और 90 से जो ज़्यादा होगा वो तो ऑब्ट्यूस Angle Bisector, ऑब्ट्यूस Angle होगा। तो जैसे मान लेते हैं एक लाइन है हमारी, एक लाइन है, तो ये जो एंगल दिख रहा है वो 90 से कम दिख रहा है हमारा, तो ये एक्यूट एंगल हो गया, और ये एंगल दिखने से लग रहा है कि 90 से ज़्यादा होगा, तो ये होगा ऑब्ट्यूस एंगल। ठीक है ना। तो जो हमारा बाइसेक्टर जो होगा वो ऑब्ट्यूस एंगल को अगर बाइसेक्ट करता है तो वो ऑब्ट्यूस Angle Bisector हो जाएगा, और बाइसेक्टर हमारा एक्यूट एंगल, मतलब इस एंगल को अगर हम बाइसेक्ट कर लेते हैं तो वो हो जाएगा एक्यूट Angle Bisector. ठीक है, तो अगर तुमको चाहिए क्या, अगर मान लेते कि इसका इक्वेशन तुमको ढूंढना है, ए, मतलब ऑब्ट्यूस Angle Bisector का अगर इक्वेशन ढूंढना है, तो सीधी सीधी सी बात है, ये अगर 90 से ज़्यादा होता है, ये वाला एंगल अगर 90 से ज़्यादा है तो ये एंगल कितना होना चाहिए, ये 45 डिग्री से ज़्यादा होना चाहिए। समझ में आ रही क्या बात आपको? 45 डिग्री से क्यों ज़्यादा होगा? अगर ये 90 ज़्यादा हो तो आधा उसका कर लो, 90 ज़्यादा मतलब आधा उसका 45 ज़्यादा। तो इसका मतलब ये जो बाइसेक्टर है बी वन और ये जो लाइन है एल वन, इनके बीच का जो एंगल है कितना आना चाहिए, 45 डिग्री से ज़्यादा आना चाहिए। अगर 45 डिग्री से ज़्यादा आ जाता है एक लाइन और एक बाइसेक्टर के बीच का एंगल, तो जो बाइसेक्टर हमने यूज़ किया था वो होना चाहिए ऑब्ट्यूस एंगल का बाइसेक्टर। अब उल्टा क्या होगा, अगर ये बाइसेक्टर और लाइन के बीच का एंगल जो है 45 डिग्री से कम आ जाता है, तो इसका मतलब ये अगर 45 डिग्री से कम होता है तो इसका डबल कितना होगा, 90 डिग्री से कम होगा। मतलब जो बी वन होगा वो एक्यूट एंगल का बाइसेक्टर होगा, ऐसा बोल सकते हैं हम लोग। तो इसलिए मुझे क्या करना पड़ेगा, हम पहले क्या करेंगे कि इस मेथड से जो अभी हमने ये वाला निकाला था ना, ये वाला, यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, पहले एंगल बाइसेक्टर्स बना लेंगे। यहाँ से, यहाँ से क्या बनाएँगे, Angle Bisectors बना लेंगे, प्लस साइन यूज़ करेंगे, माइनस साइन यूज़ करेंगे, तो दो इक्वेशन हमको मिल जाएँगे। तो एक को बोल देंगे बी वन का इक्वेशन, एक को बोलेंगे बी टू इक्वेशन, बराबर ना। ये बाइसेक्टर बी वन हो गया हमारा और ये बाइसेक्टर बी टू है, तो बी वन बी टू निकल गए। तो हम क्या करेंगे, कोई भी एक बाइसेक्टर उठा लेंगे, जो भी मतलब कौन सा भी यूज़ कर लो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बी वन उठाओ या फिर बी टू उठाओ, इसका स्लोप ढूंढ लो कितना है। इसका स्लोप मान लेते हैं कि एम वन है, ये मतलब बाइसेक्टर बी वन का स्लोप कितना आ गया, एम वन आ गया।
कोई भी एक लाइन उठाओ, मतलब ए सी लाइन उठाओ या फिर ये भी लाइन उठाओ, जो ओरिजिनल लाइन है वो एक बाइसेक्टर उठाया एक लाइन उठाया, मान लेते कि ये लाइन उठा दिया ए सी, और इसका जो स्लोप है ढूंढ लिया कितना है, मान लेते कि एम टू के बराबर है, तो इन दोनों के बीच का एंगल ढूंढेंगे हम लोग। अच्छा ये एंगल कितना होगा, ये टोटल अगर थीटा होगा तो ये थीटा बाई टू होगा, तो ये एंगल हम लोग ढूंढेंगे, मतलब कितना टैन थीटा बाई टू, मतलब इसका मॉड वैल्यू ढूंढेंगे, इस एंगल का मॉड वैल्यू ढूंढेंगे, मतलब ये कितना है एक्चुअल, ये कितना होगा, देखो ये, ये होगा M one minus M two divide by कितना आना चाहिए, one plus M one M two, ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। अब ये जो वैल्यू है वो किसकी है, टैन थीटा बाई टू की वैल्यू है, और चेक करेंगे इसका वैल्यू कितना आ रहा है। अगर थीटा कितना होना चाहिए, देखो अगर ये एक्यूट एंगल होता है तो ये 45 डिग्री से ज़्यादा हो सकता है, ऑब्ट्यूस एंगल होगा तो 45 डिग्री से ज़्यादा होगा ये थीटा, मतलब थीटा बाई टू जो है 45 डिग्री से ज़्यादा होगा, और अगर एक्यूट होगा तो ये थीटा बाई टू क्या होगा कि 45 डिग्री से कम होगा, बराबर है क्या। इसका मतलब यहाँ से हम लोग टैन थीटा बाई टू निकालेंगे। अब चेक करेंगे कि टैन थीटा बाई टू ये जो वैल्यू आ गई है, इसकी जो मॉड वैल्यू है क्या वन से ज़्यादा है या फिर वन से कम है, ये सिर्फ चेक करेंगे, इतना ही चेक करना है आपको, ठीक है। अगर ये वन से ज़्यादा होता है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो तुमने बाइसेक्टर यूज़ किया था ये एंगल निकालने में, वो कौन सा था, ऑब्ट्यूस Angle Bisector था, ऑब्ट्यूस Angle Bisector बनेगा ये, ठीक है, क्योंकि एंगल उन दोनों के बीच का कितना होगा, 45 डिग्री से ज़्यादा होगा। और टैन थीटा बाई टू का मॉड वैल्यू अगर वन से वन, वन से कम होता है तो तुमने ये एंगल निकालने के लिए जो बाइसेक्टर यूज़ किया था वो किसका होना चाहिए, वो होना चाहिए एक्यूट Angle Bisector का इक्वेशन। इतना क्लियर है ये, समझ में आ रही बात आपको। तो बस आपको ढूंढना क्या है कि टैन थीटा बाई टू मतलब एक एंगल बाइसेक्टर और एक लाइन यूज करके दोनों के बीच का एंगल ढूंढना है। एंगल ढूंढना है मतलब उसकी वैल्यू ढूंढना है, मतलब tan by tan theta by two की, मतलब ये पूरा एंगल तक सॉल्व करने की जरूरत नहीं, बस इसका वैल्यू कितना आ रहा है, वन से ज़्यादा है या वन से कम है, बस इतना आपको ढूंढना है। वन से ज़्यादा हो गया मतलब हो गया ऑब्ट्यूस Angle Bisector, वन से कम हो गया मतलब एक्यूट Angle Bisector. क्लियर है क्या चीज़? ठीक है, ये एक मेथड है तुम्हारी एंगल बाइसेक्टर ऑब्ट्यूस या एक्यूट है ये चेक करने के लिए। अब दूसरी मेथड है कौन सी, आप डिस्टेंस से भी बना सकते हो, मतलब डिस्टेंस फॉर्मूले से भी तुम ये एंगल बाइसेक्टर्स कौन से है बता सकते हो। चलो ये मान लेते हैं कि पहली तुम्हारी लाइन है और इधर एक दूसरी लाइन है, ऐसा मान के चलो ये दूसरी लाइन है, मतलब ये एल वन हो गया और एल टू हो गया। दोबारा अगर मुझे इसके एंगल बाइसेक्टर्स निकाल देना है तो वो वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, दो डिस्टेंस को कंपेयर करने वाला। तो ये प्लस साइन लेने से आपको ये इधर वाला एक इक्वेशन मिलेगा, मतलब ये वाला एक इक्वेशन मिलेगा, और माइनस साइन लेने से क्या आएगा, ये वाला। मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि प्लस से कौन सा आएगा माइनस से कौन सा आएगा, लेकिन दोनों इक्वेशन आ जाएँगे, ठीक है। अगर प्लस से अगर मैं ये जो बना रहा हूँ वो अगर आ जाता है तो माइनस से ये आ जाएगा, और अगर माइनस से आ, ये आ जाता है तो प्लस से ये आ जाएगा, मतलब दोनों इक्वेशंस आ जाएँगे आपके पास, ठीक है। अब क्या करना है तुमको, तुमको डिसाइड करना है कि एंगल बाइसेक्टर, मतलब ये मान लेता हूँ कि बी वन ये एंगल बाइसेक्टर है और ये हमारा बी टू एंगल बाइसेक्टर है। तो अब बी वन एंगल बाइसेक्टर जो है, ये बी वन जो बाइसेक्टर बना वो एक्यूट एंगल बाइसेक्टर है या फिर ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर है, मुझे डिसाइड करना है।
तो मैं क्या करूँगा, देखो मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर किसी भी एक पॉइंट के ऊपर मैं डिस्टेंस ले लूँगा। मतलब मतलब बी वन बी टू अगर कौन से Angle Bisector अगर मुझे डिसाइड करना है तो एक तो तुम एल वन के ऊपर का एक पॉइंट ले लो या फिर एल टू के ऊपर का पॉइंट ले लो, किसी भी ऊपर लाइन के ऊपर का एक पॉइंट ले लो। मतलब पॉइंट लेने का मतलब क्या है कि समझो इसका एक इक्वेशन ए वन एक्स है प्लस बी वन वाई है प्लस सी वन और इक्वल्स टू जीरो, अगर ये इक्वेशन है इसका, तो इसमें एक्स वैल्यू जीरो रख दो या फिर वाई की वैल्यू जीरो रख दो, है ना। जो भी मतलब मतलब बेस्ट वे ये है कि मतलब इसके ऊपर का कोई भी पॉइंट अगर कंसिडर करना है आपको तो किसी एक वेरिएबल को जीरो कर दो या किसी वैल्यू वेरिएबल के वन वैल्यू रखो, टू रखो, जो आपको रखना है वो रख सकते हो। कौन सा भी एक पॉइंट चाहिए हमको, हमको मतलब बस ये ओरिजिन मतलब ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन के अलावा होना चाहिए, ये पॉइंट नहीं, इसके अलावा कौन सा भी एक पॉइंट ढूंढ लो इसके ऊपर का, एक्स की वैल्यू जीरो या फिर वाई की वैल्यू जीरो से रख दो, ईजी पड़ेगा आपको, ठीक है। तो ये तो हो गया, तुमने पहले स्टेप में तो क्या किया कि एक पॉइंट तुमने ले लिया, पॉइंट किसके ऊपर ले लिया, लाइन के ऊपर, पॉइंट ऑन एल वन तुमने ले लिया, एल वन पे ले लो या फिर एल टू पे ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये तुमने पहला स्टेप कर लिया। अब इसके बाद क्या करना है तुमको, ये जो पॉइंट है अब वहाँ से इस पॉइंट से लेकर ये जो बी वन बाइसेक्टर है उनके बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए। इस पॉइंट से लेकर इसके ऊपर परपेंडिकुलर कर लो, इस पॉइंट से लेकर इसके ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लो और ये डिस्टेंस को तुम कंपेयर कर लो, ठीक है। मतलब क्या कौन सा डिस्टेंस की बात चल रही है यहाँ पे अभी, ये जो पॉइंट है यहाँ से तुमने क्या किया कि इसके ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया तो ये डिस्टेंस, और इस पॉइंट से लेकर इस बाइसेक्टर बी वन के ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया ये डिस्टेंस। अब इसमें एक डिस्टेंस ज़्यादा और डिस्टेंस कम रहेगा ही रहेगा, क्यों? क्योंकि ये जो एंगल के सामने वाला, इस एंगल के सामने वाला डिस्टेंस तो ये हो रहा है, इस एंगल के सामने वाला डिस्टेंस ये हो रहा है। अगर ये एंगल इस एंगल के कंपेरेटिव छोटा है तो ये डिस्टेंस भी तो छोटा ही होना चाहिए ना। समझ में आ रही बात आपको? ये एंगल इस एंगल के कंपैरिजन में अगर छोटा होता है तो इसके सामने वाला जो डिस्टेंस बनेगा वो भी छोटा ही होना चाहिए, और ये एंगल अगर इस एंगल से कंपेरेटिव ज़्यादा है तो इसका मतलब ये एंगल भी क्या होना चाहिए, ज़्यादा, ये साइड भी क्या, साइड लेंथ भी कितना होना ज़्यादा होना चाहिए। इसका मतलब अब तुमको करना क्या है कि तुमको करना है ये डिस्टेंस इस पॉइंट से लेकर, ये जो पॉइंट पी तुमने सपोज किया था, इस पॉइंट से लेकर बी वन तक का जो डिस्टेंस बनाया तुमने, इस पॉइंट से लेकर बी टू का, ये जो बी टू का डिस्टेंस बना दिया, और चेक किया तुमने कौन सा डिस्टेंस ज़्यादा है कौन सा डिस्टेंस कम है। अ-, अगर मान लेते कि बी टू का डिस्टेंस ज़्यादा है पी वन से, तो इसका मतलब ये हुआ कि बी टू ये जो लाइन है वो क्या होना चाहिए, ऑब्टूस Angle Bisector होना चाहिए। जो डिस्टेंस ज़्यादा, जिस लाइन का डिस्टेंस ज़्यादा, वो जो लाइन होगा वो जो होगा ऑब्टूस Angle Bisector होना चाहिए। क्या ये क्लियर है क्या चीज़ आपको? और उल्टा क्या होगा, मतलब इसके उल्टा क्या होना चाहिए कि अगर ये अगर ऑब्टूस Angle Bisector हो गया तो उसका मतलब उल्टा बी वन क्या होना चाहिए, बी वन हमारा एक्यूट Angle Bisector होना चाहिए। ये बन जाएगा एक्यूट Angle Bisector.
I hope कि आपको ये समझ में आ रहा है, ठीक है। और अगर उल्टा होता तो ये P2 की वैल्यू कम होती और P1 की वैल्यू ज़्यादा होती तो बस वो ऐसा उल्टा हो जाता। P1 जो B1 जो हो, हो जाता वो हो जाता ऑब्ट्यूस Angle Bisector, क्योंकि B1 का जो पॉइंट से लेकर डिस्टेंस है वो ज़्यादा आ रहा है, तो इसका मतलब ये ऑब्ट्यूस Angle Bisector होना चाहिए था, ठीक है ना। और अगर इसका मतलब उसका उल्टा कितना होगा कि B2 जो है वो होगा एक्यूट Angle Bisector, ये होगा एक्यूट Angle Bisector होना चाहिए। क्लियर है क्या? तो इधर से तुमको क्या करना पड़ेगा, फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। B1 और B2 का इक्वेशन निकालना पड़ेगा। जैसे B1 B2 का इक्वेशन आ गया, कोई भी आर्बिट्रेरी पॉइंट ले लो इस L1 के ऊपर का या फिर L2 के ऊपर का, जो भी जिसके ऊपर लेना है वो ले लो। फिर आर्बिट्रेरी पॉइंट लेने के बाद इस पॉइंट से लेकर इस B1 तक का डिस्टेंस निकालो और इस पॉइंट से लेकर इस B2 का, मतलब B2 जो बाइसेक्टर, मतलब दो जो बाइसेक्टर मिल गए थे तुमको, कहाँ से मिल गए थे पता है? यहाँ से। देखो ऐसा ये डिस्टेंस कंपेयर करने से इधर से मिल जाएगा आपको, मतलब ये दो लाइन के डिस्टेंस कंपेयर करो, प्लस एक बार ले लो, माइनस एक बार ले लो, तो दो इक्वेशन आ जाएँगे। वहाँ से आपको क्या मिल गए थे, आपको ये बाइसेक्टर के इक्वेशन मिल गए थे B1 का और B2 का। तो ये बाइसेक्टर के इक्वेशन मिलने के बाद इस P point से लेकर बाइसेक्टर B1 तक का डिस्टेंस निकालो, ये इस P point से लेकर बाइसेक्टर B2 का इक्वेशन डिस्टेंस निकाल दो। जो डिस्टेंस ज़्यादा आएगा, जिस लाइन का डिस्टेंस ज़्यादा आएगा वो होगा तुम्हारा ऑब्ट्यूस Angle Bisector, और उसका जो दूसरा जो साइड होगा, दूसरा जो Angle Bisector होगा वो होगा एक्यूट एंगल का बाइसेक्टर। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। ओके, एक और मेथड है ये Angle Bisector डिसाइड करने का, ऑब्ट्यूस एंगल है या फिर एक्यूट एंगल है, ये डिसाइड करने का एक और शॉर्टकट मेथड है वैसे, लेकिन वो पढ़ने से पहले हम लोग ये वाला पढ़ लेते तो ताकि वो अच्छे से हमको समझ में आ जाए। Angle Bisector कंटेनिंग पॉइंट ऐसा होता है ये, Angle Bisector कंटेनिंग ओरिजिन या फिर दूसरा वन कॉमा टू या फिर टू ए कॉमा बी, ऐसे पॉइंट को कंटेन करने वाला बाइसेक्टर का मुझे इक्वेशन चाहिए। तो वो कैसे आएगा वो देख लो। पहले तो हम लोग हम लोग क्या करते हैं कि जनरल थ्योरी पहले पढ़ लेते हैं इसके बारे में। मान लेता हूँ कि मेरे जो ओरिजिनल लाइन है, एक लाइन ये है और दूसरी लाइन जो है ये है, ये है हमारा लाइन एल वन और ये लाइन एल टू। अगर मुझे Angle Bisector बनाना है तो इस एल वन का डिस्टेंस बनाना पड़ेगा और इस एल टू का डिस्टेंस बनाना पड़ेगा, और मॉड अगर उड़ा देना है तो एल वन इक्वल्स हो जाएगा कितना, प्लस और माइनस एल टू, और इसके नीचे क्या आएगा, ए स्क्वायर बी स्क्वायर वाला जो टर्म आएगा वो आएगा। तो यहाँ से तुमको क्या मिल जाएँगे इसके Angle Bisectors, जो कि क्या होंगे, एक इधर का आएगा और एक इधर से पास होगा, ठीक है। अगर निकालना है तो डॉट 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 ऐसे बना दो, ये इधर का एक बाइसेक्टर बनेगा और इधर का एक बाइसेक्टर बनेगा, ठीक है। हमको क्या करना है अभी, हमको Angle Bisector कंटेनिंग पॉइंट्स की बात चलना है। तो देखो ये जो ओरिजिनल लाइन थी ना तुम्हारे एल वन और एल टू, इसके वजह से, इसके वजह से जो पूरा प्लेन है हमारा चार पार्ट पे डिवाइड हो गया। ये पहला पार्ट है तुम्हारा, मतलब एल वन और एल टू के बीच का ये वाला, ये एंगल में इंक्लूड करने वाला।
फिर एल वन और एल टू के बीच का ही ये रीजन है, लेकिन ये उसके उल्टा वाला, अगर ये तुम्हारा अल्फा एंगल इंक्लूड करने वाला था तो ये जो एंगल होगा pi minus alpha, pi minus alpha angle include करने वाला ये सेकेंड रीजन हो गया, ठीक है। और थर्ड रीजन क्या है कि ये फिर से अल्फा, ये जो इस, ये जो रीजन था उसके अपोजिट वाला, मतलब अल्फा जो एंगल बन रहा है उसके अपोजिट, ये थर्ड रीजन हो गया तुम्हारा। और पाई माइनस अल्फा के अपोजिट मतलब ये फोर्थ रीजन। जैसे ही हमने क्वाड्रेंट देखते हैं ना, first quadrant, second quadrant, third quadrant, क्योंकि दो लाइन परपेंडिकुलर लाइन अगर इंटरसेक्ट करते तो चार क्वाड्रेंट बन रहे थे, मतलब पूरा जो प्लेन है चार, चार क्वाड्रेंट में डिवाइड हो रहा था। वैसे यहाँ पे भी क्वाड्रेंट ही बोल सकते हैं, लेकिन ये एंगल क्या है कि मतलब नाइन्टी डिग्री नहीं है, कुछ भी हो सकता है। तो मतलब जो एंगल, मतलब जो दो परपेंड, दो इंटरसेक्टिंग लाइंस है उसके वजह से मेरे पास चार डिफरेंट रीजन आ गए, ठीक है। अब देखो इन चार डिफरेंट रीजन से अगर मतलब मैं अगर एंगल बाइसेक्टर्स की बात करूं, मैं एंगल बाइसेक्टर की बात करूं तो ये जो मेरा पहला जो एंगल बाइसेक्टर है वो ऐसा होगा, मतलब ये angle bisector region first and region third से पास करेगा। समझ में आ रही बात आपको? ये जो एंगल बाइसेक्टर है वो region first and region third से पास करेगा। और जो दूसरा जो एंगल बाइसेक्टर बनेगा ये वाला, ये वाला कौन सा होगा, ये रीजन सेकेंड और रीजन फोर्थ से पास करेगा, सेकेंड रीजन और फोर्थ रीजन से पास करेगा। क्या ये आपको समझ में आ रही बात? रीजन सेकेंड और रीजन फोर्थ से पास करेगा, बराबर। इसका मतलब जो एंगल बाइसेक्टर से हमारे दो दो रीजन से पास करेंगे, ये बात आपको समझ में आ रही है, ठीक है। अब देखो, अब एंगल बाइसेक्टर कंटेनिंग पॉइंट का मतलब क्या होता है कि ये जो बाइसेक्टर है ये सेकेंड मतलब थर्ड एंड फर्स्ट रीजन से पास होने वाला, ये जो बाइसेक्टर है बी वन, ये इस के रीजन के हर एक पॉइंट को कंटेन करेगा, हर एक पॉइंट को कंटेन करेगा। फिर से एक बार, फिर से एक बार क्या बोला मैंने, जो बी वन बाइसेक्टर है वो जो कि first region and third region से अगर पास कर रहा है तो इसको क्या बोलते हैं, ये बाइसेक्टर जो है बी वन ये कंटेन कर रहा है इस रीजन के हर एक पॉइंट को, बराबर क्या? आपको जो मीनिंग समझ में आ रही होगी एंगल बाइसेक्टर कंटेनिंग ये कॉमा बी, अगर ये कॉमा बी कंटेनिंग कर रहा है ऐसा अगर बोल, अगर आपको मतलब दिया गया तो इसका मतलब ये कॉमा बी इस लाइन के ऊपर होना चाहिए ऐसा जरूरी नहीं है, ये इसके बाहर भी हो सकता है, बस ये इसी रीजन में होना चाहिए। समझ में आ रहा है क्या? मतलब ये जो पॉइंट है ये ए कॉमा बी, ये पॉइंट ये बाइसेक्टर बी वन कंटेन कर रहा है, ये बी टू नहीं कर रहा। बी टू तो सेकेंड और फोर्थ रीजन के पॉइंट को कंटेन करेगा, ठीक है। अगर कोई बी पॉइंट यहाँ पे होता है और इसके कोऑर्डिनेट्स कितने हैं समझ मान लेते हैं ए वन बी वन है, तो ये जो A one B one point है वो भी ये बाइसेक्टर बी वन ही कम, क्या कर रहा है, कंटेन कर रहा है। यहाँ पे भी मान लेते हैं कि ओरिजिन अगर इधर हो जाता तो ओरिजिन क्या कर रहा है, फिर ये बी वन बाइसेक्टर ही कंटेन कर रहा है। तो इसका मतलब इसके हर एक रीजन का पॉइंट ये बाइसेक्टर कंटेन करेगा। ये बात क्लियर है आपको, समझ में आ रही क्या? ओके, अब इसके अलावा जो दूसरा है ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, ये वाला जो बाइसेक्टर है वो fourth region and second region के पॉइंट कंटेन करेगा। मतलब ये पॉइंट कंटेन कर रहा है, ये पॉइंट कंटेन कर रहा है, ये पॉइंट कंटेन कर रहा है, ये पॉइंट कंटेन करेगा, ये पॉइंट कंटेन करेगा, ये पॉइंट कंटेन करेगा, इसके ऊपर के भी पॉइंट कंटेन करेगा। सही है?
बात क्लियर है क्या? तो इन शॉर्ट क्या बोला है कि अगर Angle Bisector containing point अगर बोला जाता है तो वो जो पॉइंट है वो जो बाइसेक्टर जिस रीजन से पास करेगा उस रीजन में आ जाना चाहिए, ठीक है, तब जाके उस पॉइंट को कंटेन करा ऐसा बोल सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब एक और चीज़ आ जाती है यहाँ पे, अगर पॉइंट हमारा इस लाइन के ऊपर होता है तो ये पॉइंट किस रीजन में कंटेन होगा अभी, मतलब किस रीजन में आएगा, इस रीजन में आएगा या फिर इस रीजन में आएगा? ये तो किसी, मतलब ये वाला पॉइंट जो है अगर इस लाइन के ऊपर है तो ना इस रीजन में आ रहा है ना इस रीजन में आ रहा है, बराबर क्या? इसका मतलब इन शॉर्ट ये, ये जो पॉइंट है ये बाइसेक्टर बी वन भी कंटेन कर सकता है, बी टू भी कंटेन कर सकता है। तो ऐसे वाले पॉइंट के बारे में हमको कुछ नहीं बोला जाएगा, हमको बोला जाएगा इसके रीजन में प्रॉपर जो आता है उसी के बारे में बोला जाएगा, ठीक है, यहाँ तक सही है, ओके। अब इसका इक्वेशन कैसे निकालना है, इक्वेशन निकालना भी बहुत आसान है, मतलब, अ, Angle Bisector containing A comma B अगर निकालना है तुमको तो ये भी बहुत आसान है। क्या करेंगे, ये जो तुम्हारी पहली Straight Line है इसका इक्वेशन कितना है, ए वन एक्स है प्लस बी वन वाई है plus C one equals to zero, ये अगर इसका इक्वेशन है। और ए टू का इक्वेशन कितना है, ए टू एक्स है प्लस बी टू वाई है प्लस होगा सी टू और इक्वल जीरो, ये अगर दूसरा इक्वेशन होता है। तो तुमको क्या करना है कि पहले तो Angle Bisector के ऊपर कंडीशन बना लो, मतलब ये पहले निकाल दो कि A one X plus B one Y plus C one total divide by कितना आएगा, under root of A one square plus होगा बी वन स्क्वायर। ये इसका मॉड किसके बराबर आना चाहिए, दूसरे लाइन के मॉड के बराबर आ जाना चाहिए, मतलब A two into X plus होगा B two into Y plus होगा सी टू और टोटल डिवाइड बाई कितना आना चाहिए, ए टू का स्क्वायर प्लस होगा बी टू का स्क्वायर, ठीक है। तो ये डिस्टेंस के बराबर हो जाना चाहिए। अब देख लो, अब यहाँ पे मॉड दिख रहा है आपको, ये मॉड दिख रहा है तो मॉड को उड़ा देना है। तो तुम मॉड कैसे उड़ाओगे, जो पॉइंट कंटेन करने के लिए बोला गया तुमको, ये पॉइंट कंटेन करने का अगर बाइसेक्टर चाहिए तो तुम ये पॉइंट जो है इस लाइन में रख दो, मतलब इस, इस, इसमें एक्स के बदले ये रख दो, वाई के बदले भी रख दो इसके अंदर, और इसके अंदर भी ये कॉमा बी रख दो, और उसके अकॉर्डिंग ये मॉड को उड़ा दो। अकॉर्डिंग मॉड को उड़ाने का मतलब क्या कि जैसे ही ए कॉमा बी इसमें रख दिया तो अब ये पूरा का पूरा नंबर ही बनेगा, क्योंकि A one B one C one तो नंबर ही थे, एक्स एंड वाई, ये कॉमा बी रखने से क्या होगा, ये भी नंबर बनेगा, तो ये पूरा का पूरा नंबर बनेगा, और नीचे तो नंबर लिखा है, तो इसका मतलब कोई ना कोई एक वैल्यू आएगी। अब ये वैल्यू एक तो नेगेटिव हो सकती है या फिर पॉजिटिव हो सकती है, जीरो तो नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि पॉइंट जीरो तभी हो सकता है जब ये लाइन इसके ऊपर आ जाता है। तो ये पॉइंट अगर एल वन के ऊपर होगा तभी जाके ये जीरो हो सकता है। हमने ऑलरेडी बोला है कि ये जो पॉइंट एल, ये एल वन के पॉइंट जो है ना इसमें कंटेन करते हैं ना इसमें कंटेन करते हैं, है ना। तो इसका मतलब वो, वो तो बात नहीं बन सकती वैसे, मतलब इस पॉइंट को हम लोग इसमें भी कंसिडर कर सकते हैं उसमें भी कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि बाउंड्री पॉइंट सही है। तो इसके बारे में तो बात नहीं चल रही, इसके बाहर के पॉइंट मतलब ये तो इस रीजन में होना चाहिए पॉइंट या फिर इस रीजन में होना चाहिए, तब जाके बात चल रही है। तो उस वाले केस में तो इसका आंसर तो नॉन जीरो ही आएगा। अब नॉन जीरो आए तो एक तो पॉजिटिव हो सकता है फिर नेगेटिव हो सकता है। बस मॉड की जो बेसिक प्रॉपर्टी है वो अप्लाई करो वहाँ पे।
इसका आंसर अगर पॉजिटिव आ जाता है अंदर ए और बी रखने से तो पॉजिटिव आ गया, मतलब मॉड का काम क्या होता है कि अगर अंदर पॉजिटिव क्वांटिटी है तो चुपचाप निकल जाएगा, कुछ करेगा ही नहीं, ठीक है। और अगर अंदर निगेटिव क्वांटिटी अगर आ जाती है तो उसका काम क्या है कि उसको पॉजिटिव करके निकल जाना है, बराबर क्या। तो वही बात रहेगी फिर यहाँ पे ए कॉमा बी रख दिया हमने, अगर ये वैल्यू पॉजिटिव आ रही है तो इसका मतलब मॉड को ऐसे ही हटा दो, निगेटिव आ रही तो माइनस, इसको माइनस से मल्टीप्लाई करके मॉड को हटा दो। सिमिलरली यहाँ पे भी करो, ये इसमें रख देने के बाद चेक करो कि इसका वैल्यू कितना आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है तो मॉड को ऐसे के वैसे निकाल दो, निगेटिव आ रहा है तो क्या करना पड़ेगा आपको, उसको निगेटिव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। और जो भी इक्वेशन आएगा मॉड उड़ाने के बाद उसको सॉल्व कर लो, वो जो बाइसेक्टर होगा वो इस पॉइंट को कंटेन करेगा। समझ में आ रही क्या बात आपको? बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड चीज़ है, ठीक है, ये आपको मालूम चल रहा है। अब हम लोग आ जाते हैं हमारे इस जगह पे। इसमें क्या बोला कि बाइसेक्टर मुझे करना है कि ओरिजिन कंटेन करने वाला, बाइसेक्टर ऐसा चाहिए जो कि ओरिजिन कंटेन करने वाला। जैसे कि अभी अभी हमने क्या बनाया था कि ये वाला इक्वेशन बना दिया था, A one x plus B one y plus होगा C one divide by under root of A one का स्क्वायर प्लस होगा बी वन का स्क्वायर, इसका मॉड वैल्यू किसके बराबर आ जाना चाहिए, इसके मॉड वैल्यू के बराबर आना चाहिए, मतलब ये two x plus B two y plus C two divide by होगा अंडर रूट ऑफ ए टू का स्क्वायर प्लस हो जाएगा बी टू का स्क्वायर। अब ओरिजिन कोई ना कोई रीजन, किसी ना किसी रीजन में तो कंटेन करेगा ही ना, तो बस ओरिजिन जिस रीजन में आ रहा है उस रीजन का, उस रीजन से पास करने वाले बाइसेक्टर का इक्वेशन निकालना, मतलब Angle bisector containing origin हो जाएगा। तो जब मैं इसके अंदर ओरिजिन रख दूं तो क्या ये जीरो हो जाएगा क्या? ये जीरो हो जाएगा और ये जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा और ये भी जीरो हो जाएगा। मतलब जो भी साइन रहेगा वो प्योरली डिपेंड करेगा सी वन के ऊपर, और जो भी साइन इधर से आएगा वो डिपेंड करेगा सी टू के ऊपर। अगर सी वन निगेटिव है तो मॉड को कैसे उड़ाएंगे, निगेटिव से उड़ाएंगे। सी वन पॉजिटिव तो मॉड पॉजिटिव से रिप्लेस हो जाएगा। सिमिलरली सी टू के लिए भी वही होगा, ठीक है। तो ऐसे ऐसे इक्वेशन निकालने के बाद जो Angle Bisector आएगा वो कंटेन करेगा ओरिजिन को, ठीक है। अच्छा, ये एक तो ये चीज़ है, लेकिन क्या है कि ये थोड़ा मुझे बार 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 क्या करना पड़ रहा है कि साइन चेक करना पड़ रहा है, क्योंकि मुझे तो ओरिजिन जब रखेंगे तो ये तो जीरो होंगे, ये तो पता है, मालूम ही है। ओरिजिन अगर रख रहा हूँ मैं तो ये तो दोनों क्वांटिटी जीरो होंगे, वो तो पता ही है। बस आपको सी वन सी टू का साइन चेक करना पड़ रहा है बार बार। तो ये सी वन सी टू का साइन चेक करने का काम भी हम हल्का कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं कि मैंने सी वन ये लगाने से पहले ही सी वन को अगर पॉजिटिव कर लेता हूँ और सी टू को भी पॉजिटिव कर लेता हूँ, अगर ये दोनों को पॉजिटिव कर लेता हूँ एक ये इक्वेशन लगाने से पहले ही, मतलब क्या है, अगर तुम्हारे पास equation x plus y minus two equals to zero है, ये एक और इक्वेशन है, तो इसका ये डिस्टेंस लगाने से पहले मैंने जो जो सी वन सी वन है मतलब माइनस टू इसको पॉजिटिव करना चाहता हूँ। तो पॉजिटिव करने का मतलब क्या है कि साइड बदल दो इनका, तो minus x minus y plus two equal zero. अब इसके अंदर जब मैं एक्स एक्स वैल्यू जीरो रख देता हूँ, वाई की वैल्यू जीरो रख देता हूँ, तो ये हमेशा कांस्टेंट टू ही आएगा ना, ये हमेशा प्लस आएगा। तो प्लस आएगा मतलब मॉड को क्या चुपचाप ही निकल जाना है, क्योंकि इसमें तो ये सी वन तो पॉजिटिव आ गया। तो इसलिए क्या होगा कि जो हमारा Angle Bisector बनेगा ओरिजिन में कंटेन करने वाला, इसमें भी प्लस में आएगा और इसमें भी प्लस में आएगा। कब? जब सी वन सी टू अगर पॉजिटिव कर लेते तो।
तो इसलिए क्या होगा कि Angle Bisector containing origin ये हमेशा प्लस में आ सकता है, कब, जब सी वन सी टू अगर पॉजिटिव कर लेते हैं तो, बराबर क्या। तो यही बोलना चाहता है ये। अगर तुमको क्या चाहिए, Angle Bisector containing origin चाहिए और मुझे मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड मेथड अगर चाहिए तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा कि सी वन को और इस सी टू को पॉजिटिव कर लूँगा, मतलब कांस्टेंट को पॉजिटिव कर लूँगा। इन इसके बाद ये जो एक्स का कोएफिशिएंट है, वाई का कोएफिशिएंट है, नेगेटिव है पॉजिटिव है, उसको मुझे कोई लेना देना नहीं है। मुझे सिर्फ कंसर्न इससे है कि सी वन और सी टू पॉजिटिव है क्या। अगर निगेटिव है तो उसको पॉजिटिव कर लेंगे। ये पॉजिटिव करने के बाद जो इक्वेशंस बनेंगे उसके लिए हम लोग ये डिस्टेंस फॉर्म लगा देंगे, ठीक है। अब सी वन सी टू तो पॉजिटिव है, तो अब ओरिजिन में कंटेन करने वाला जो बाइसेक्टर होगा ये तो जीरो है, ये तो जीरो है, बस सी वन यहाँ पे आ गया, ये तो हमेशा पॉजिटिव है तो इसलिए प्लस में प्लस से रिप्लेस हो गया मॉड। यहाँ पे देख लो ये जीरो, ये जीरो है, सी टू है, सी टू तो हमेशा पॉजिटिव बोला था, तो इसका मतलब ये भी प्लस से रिप्लेस हो जाएगा। मतलब Angle Bisector containing origin जो होगा वो हमारा प्लस साइन में आ जाएगा, बराबर ना। यहाँ पे जो प्लस और माइनस आ जाता था यहाँ पे, बस इसमें से प्लस साइन लेने से उसी में आ जाएगा हमारा Angle Bisector origin वाला, ठीक है। और इसके उल्टा अगर ओरिजिन जिसमें नहीं आता है वो अगर मुझे बाइसेक्टर चाहिए, मतलब जिसमें ओरिजिन नहीं आता है, अगर ये अगर मुझे बाइसेक्टर चाहिए तो कैसे आएगा, बस वो नेगेटिव में आ जाएगा, बराबर ना। अगर इसमें अगर ओरिजिन कंटेन कर रहा है तो इसमें ओरिजिन नहीं करेगा, क्योंकि ओरिजिन तो हर बार तो हर जगह पे तो नहीं रहेगा ना, सही है क्या। तो ये आपको समझ में आ रहा है क्या। अगर Angle Bisector containing origin चाहिए सी वन सी टू को पॉजिटिव करने के बाद, तो बस यहाँ पे प्लस लगा दो, उसमें ओरिजिन आ ही जाएगा। और अगर नॉट कंटेनिंग ओरिजिन चाहिए तो सी वन सी टू को पॉजिटिव करने के बाद यहाँ पे, यहाँ पे क्या कर लो, नेगेटिव लगा दो तो वहाँ पे ओरिजिन नहीं आएगा। ये सिस्टम आप याद रख लेना, आगे हम काम में आने वाला है, ठीक है। उससे पहले हम लोग एक बेसिक क्वेश्चन कर लेते हैं ताकि ये जो जितना थ्योरी हमने पढ़ाया था वो आपको समझ में आ जाए। तो ये वाला जो है एक इक्वेशन है यहाँ पे, for the straight line four x plus three y minus six equal zero, five x plus twelve y plus nine equal zero, find the equation of bisector of obtuse angle between them, bisector of acute angle between them and bisector of the angle which contain one comma two. तो सीधी सीधी बात है, हमको क्या करना पड़ेगा, पहले तो एंगल बाइसेक्टर्स निकालना पड़ेगा। तो क्या होगा, ये फोर एक्स होगा प्लस हो जाएगा थ्री वाई और माइनस होगा सिक्स डिवाइडेड बाई कितना आना चाहिए, अंडर रूट ऑफ हो जाएगा कितना, फोर का स्क्वायर प्लस हो जाएगा थ्री का स्क्वायर। ये होगा इसका, अ, ये वाला एक पार्ट, और दूसरा वाला पार्ट कितना आएगा, ये होगा फाइव एक्स प्लस हो जाएगा कितना ट्वेल्व इंटू वाई प्लस हो जाएगा नाइन और डिवाइड बाई कितना आ जाएगा, फाइव का स्क्वायर मतलब हो जाएगा इतना और ट्वेल्व का स्क्वायर होगा। ये देखो ये वन सिक्सटी नाइन बनेगा और एक बार ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव मतलब फाइव बनेगा, ये थर्टीन बनेगा। थर्टीन को इधर ले लिया हमने, थर्टीन इंटू कितना आना चाहिए, फोर इंटू एक्स होगा प्लस हो जाएगा थ्री इंटू वाई माइनस हो जाएगा सिक्स और इक्वल हो जाएगा कितना, ये प्लस और माइनस ये फाइव इंटू हो जाएगा आ, कितना, फाइव एक्स प्लस हो जाएगा ट्वेल्व इंटू वाई और प्लस हो जाएगा नाइन, ठीक है। तो दो इक्वेशंस बनेंगे हमारे, ठीक है। दो इक्वेशंस कैसे कैसे बनेंगे, एक बार प्लस ले लिया तो इक्वेशन, एक बार माइनस ले लिया तो एक इक्वेशन। तो कितना होगा ये देखो, ये थर्टीन इंटू फोर कितना हो रहा है, फिफ्टी टू इंटू एक्स और इधर से आएगा ट्वेंटी फाइव इंटू एक्स, कितना होगा ट्वेंटी फाइव, फिफ्टी टू में से फिफ्टी टू में से अगर ट्वेंटी फाइव निकाल दो कितना आ रहा है देख लो, तो ये बन जाएगा शायद ट्वेल्व में से फाइव जाते तो सेवन, तो ट्वेंटी सेवन बनेगा। तो ये हो गया ट्वेंटी सेवन इंटू एक्स, ठीक है। फिर होगा thirty nine, thirty nine minus हो जाएगा, आ, ये कितना है sixty, thirty nine minus sixty मतलब ट्वेंटी वन हो जाएगा, तो ये माइनस हो जाएगा ट्वेंटी वन इंटू वाई, और होगा कितना ये थर्टीन इंटू सिक्स कितना आ रहा है देख लो ये अठारह और एक seventy eight, minus seventy eight और होगा फोर्टी फाइव, तो होगा माइनस वन ट्वेंटी फाइव जाएगा शायद, तो ये होगा माइनस वन ट्वेंटी थ्री और इक्वल्स टू जीरो होगा, सही है ना। हाँ, तो इसको तीन से डिवाइड कर लो तो कितना आएगा नाइन एक्स आएगा, माइनस हो जाएगा सेवन वाई और इस साइड से आएगा फोर्टी वन और इक्वल जीरो। ये है हमारा bisector B one. Bisector B two भी निकाल लेते हैं। तो बी टू निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा हमको, यहाँ पे यहाँ पे निगेटिव साइन यूज़ करना पड़ेगा। तो जैसे ही निगेटिव यूज़ करेगा तो ये ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी फाइव होगा, उधर आके कितना आएगा ये फिफ्टी टू में ऐड होगा, तो कितना आ रहा है सेवेंटी सेवन एक्स होगा क्या, तो ये सेवेंटी सेवन एक्स होगा। ये होगा प्लस के हिसाब से निकाला था, अब ये माइनस के हिसाब से निकाल लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो सेवेंटी सेवन एक्स हो गया, फिर ये थर्टी नाइन हो जाए हो गया था, और यहाँ से कितना आएगा वो सिक्सटी एक्स आएगा, है ना। ये कितना है ये थर्टी नाइन है, माइनस हो जाएगा सिक्सटी, है ना, माइनस नहीं, ये नहीं माइनस नहीं, इधर आके प्लस हो जाएगा। देखो ये ये माइनस ट्वेल्व इंटू फाइव कितना होगा, माइनस सिक्सटी इधर आके प्लस हो जाएगा, तो ये ये बन जाएगा शायद नाइन्टी नाइन, है ना। तो ये बन गया कितना, ये बन जाएगा प्लस नाइन्टी नाइन इंटू वाई। फिर इसके बाद ये कितना होगा, ये होगा सेवेंटी एट होगा ये वैसे, और ये माइनस में ही है, और ये होगा फोर्टी फाइव जो कि उधर माइनस बनेगा इधर आके प्लस बनेगा, तो ये होगा minus thirty three equals zero. तो कितना बन गया देखो ये सेवन एक्स प्लस हो जाएगा नाइन वाई और इधर से आएगा माइनस थ्री और इक्वल जीरो। तो ये है हमारा दूसरा बाइसेक्टर जो कि निगेटिव साइन लेने से आ गया, तो ये हमारा बी टू। अब हमारे पास कौन सा एक्यूट एंगल बाइसेक्टर है, कौन सा ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर है, ये निकालने के लिए दो तरीके हैं। तो पहला जो तरीका है वो तो हम लोग एंगल से जा सकते हैं, या फिर दूसरा जो तरीका है हम लोग जा सकते हैं किसे, डिस्टेंस से जा सकते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, दोनों को भी चेक कर लेते हैं पहले, है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, अगर एंगल से जाना है तो हमको क्या करना पड़ेगा, एक लाइन सेलेक्ट करना पड़ेगा और एक एंगल बाइसेक्टर सेलेक्ट करना पड़ेगा। चलो मान लेता हूँ कि मैंने ये लाइन सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। तो इसका जो स्लोप है कितना आ गया, एम वन आ गया माइनस फोर बाई थ्री, ये एंगल सेलेक्ट कर लिया, ये, ये बाइसे, ये लाइन सेलेक्ट कर लिया। और एक लाइन सेलेक्ट कर लो, तुम्हारी मर्जी कौन सा भी लाइन सेलेक्ट कर लो, ये बी वन सेलेक्ट कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा नाइन बाई सेवन हो जाएगा। तो इनके बीच का एंगल ढूंढना है, तो कितना ढूंढेंगे, ये, ये होगा टैन थीटा बाई टू, क्योंकि ये लाइन के बीच में और बाइसेक्टर के बीच के बीच का जो एंगल है वो लाइन के बीच का आधा होगा, तो tan थीटा बाई टू ऐसा होना चाहिए। तो ये कैसे आएगा, M one minus M two, तो एम वन कितना हमारे पास नाइन बाई सेवन है, या फिर M two minus M one का कुछ भी लिखो, ये होगा minus of minus four by three और टोटल डिवाइड बाई कितना आना चाहिए, वन प्लस हो जाएगा नाइन बाई सेवन इंटू हो जाएगा कितना माइनस फोर बाई थ्री, ऐसे होगा। अब इसका मॉड वैल्यू कितना आ रहा है वो देख लो, कितना आ रहा है देख लो, ये ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो ये होगा ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी सेवन प्लस हो जाएगा ट्वेंटी एट, नीचे जो आएगा कितना आना चाहिए सेवन इंटू थ्री आएगा, और नीचे भी यहाँ पे भी सेवन इंटू थ्री है तो वो तो कैंसिल हो जाएगा, तो कितना ट्वेंटी वन और ये कितना आएगा, ये ट्वेंटी वन माइनस हो जाएगा ट्वेंटी एट, तो ये हो जाएगा कितना माइनस कुछ सेवन, ट्वेंटी वन होगा, ये थर्टी सिक्स होगा यार, थर्टी सिक्स मतलब कितना आएगा ट्वेंटी वन माइनस हो जाएगा थर्टी सिक्स, ऐसा होगा, तो twenty one minus thirty six, तो इसका जो मॉड वैल्यू आएगा, अब वन से ज़्यादा है वन से कम है वही चेक करना है आपको। ऊपर तो फिफ्टी के ऊपर नंबर दिख रहा है, नीचे कुछ दस के या ग्यारह पंद्रह के आसपास दिख रहा है, तो फिफ्टी डिवाइड बाई कितना ऊपर आएगा फिफ्टी, एग्जैक्ट अगर देखा जाए तो फिफ्टी फाइव आएगा ऊपर, है ना, तो ऊपर आ गया फिफ्टी फाइव, मॉड था इसलिए निगेटिव उड़ा दिया, नीचे आ गया फिफ्टीन, और देखा जाए तो ये कैसा वैल्यू है, ये वन से ज़्यादा है, मतलब तुम्हारा जो टैन थीटा बाई टू है, टैन थीटा बाई टू है, इसकी वैल्यू वन से ज़्यादा है, वन से ज़्यादा है मतलब थीटा बाई टू जो एंगल होगा वो फोर्टी फाइव डिग्री से ज़्यादा होगा, मतलब थीटा जो होगा नाइन्टी डिग्री से ज़्यादा होना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि लाइन ये ले लिया था तुमने और बाइसेक्टर अगर ये ले लिया था और इन दोनों के बीच का एंगल अगर कितना आ रहा है फोर नाइन्टी डिग्री से, मतलब फोर्टी फाइव डिग्री से ज़्यादा आ रहा है, मतलब टैन टैन वैल्यू जो आ रही है वन से ज़्यादा अगर आ रही है तो जो एंगल बनना चाहिए फोर्टी फाइव डिग्री से ज़्यादा बनना चाहिए, तो टोटल एंगल जो बनेगा लाइन के बीच का वो नाइन्टी से ज़्यादा बनेगा, मतलब ये होगा ऑब्ट्यूस Angle Bisector, ये होगा तुम्हारा ऑब्ट्यूस Angle Bisector. क्या आपको समझ में आ रहा है? ये होगा तुम्हारा ऑब्ट्यूस Angle Bisector. इसका मतलब ये हुआ कि इसके जो अपोजिट आएगा वो होना चाहिए, दूसरा जो आएगा वो एक्यूट Angle Bisector होगा। ये था तुम्हारा पहला मेथड, बराबर क्या। दूसरा मेथड क्या है कि हम लोग डिस्टेंस ही डायरेक्ट ले लेंगे। डिस्टेंस कैसे निकालेंगे देखो, तो हम लोग क्या करेंगे कि मतलब सिचुएशन कैसी थी अभी मैं एक बार एक्सप्लेन कर दूं कि एक तो हमारा बाइसेक्टर ये टाइप था और एक दूसरा मतलब लाइन जो थे ऐसे टाइप के थे। अभी हमने क्या किया था कि एक बाइसेक्टर हमने ये ले लिया था बी वन, है ना, ये बाइसेक्टर बी वन ले लिया था। फिर हमने क्या किया कि ये एंगल निकाला, ये एंगल निकाला, ये है हमारा एल वन, तो एल वन और बी वन के बीच का angle theta by two, total अगर थीटा होता है तो ये भी थीटा बाई टू होगा और ये भी थीटा बाई टू होगा। तो हमने इन दोनों के बीच का एंगल निकाला और इसका tan value tan theta by two कितना आया था वैसे ये वन से ज़्यादा आया था। इसका मतलब थीटा बाई टू जो वैल्यू आ जाती है कितना आ जाती है, ये आ जाती है फोर्टी फाइव डिग्री से ज़्यादा। इसका मतलब थीटा कितना हो जाता है ये नाइन्टी डिग्री से ज़्यादा, बराबर ना। इसका मतलब ये जो टोटल एंगल है अगर नाइन्टी डिग्री से ज़्यादा है तो बी वन जो होगा हमारा कौन सा होना चाहिए फिर ये ये होना चाहिए ऑब्ट्यूस Angle Bisector होना चाहिए था।
समझ में आ रही बात आपको? ये हमने काम किया था अभी तक, ठीक है। अच्छा, दूसरा मेथड, दूसरा मेथड क्या था हमारा, हम लोग डिस्टेंस से भी बना सकते थे। डिस्टेंस से कैसे बनाएंगे, तो उस वही चीज़ इस लाइन में से कौन सा भी एक लाइन बना लेंगे, ये लाइन, इस दोनों लाइन में से कौन सा भी एक लाइन सेलेक्ट करना था हमको। फिर ये लाइन सेलेक्ट करने के बाद इसके ऊपर का कोई भी एक आर्बिट्रेरी पॉइंट लेना था, फिर उस पॉइंट से लेकर इस बाइसेक्टर, इस बाइसेक्टर और इस बाइसेक्टर का लेंथ निकालना था। जैसे ही लेंथ निकालोगे तो चेक करना था कि कौन सा लेंथ ज़्यादा है, क्या क्या सीन हो रही है कि पहले एक बाइसेक्टर, एक लाइन हो गई, एक लाइन हो गई, ये हमारा लाइन एल वन है, एक लाइन है एल टू। तो हाँ, इसके बाद हमने बाइसेक्टर भी बना दिया, तो ये हमारा एक बाइसेक्टर इधर आ गया, एक बाइसेक्टर इधर आ गया। तो किसी भी एक लाइन के ऊपर का पॉइंट ले लिया, मान लेता हूँ ये पॉइंट मैंने ले लिया, मतलब इसमें जो भी एक्स की वैल्यू रखना है, वाई की वैल्यू रखना है, उसके हिसाब से एक पॉइंट निकल जाएगा तुम्हारा। फिर चेक करना है कि यहाँ से यहाँ तक का परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है और यहाँ से यहाँ तक का परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है। अगर मान लेता हूँ ये हमारा बी टू है और ये बी वन है, तो बी टू का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है पी से या फिर बी वन का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो चेक कर लो कौन सा डिस्टेंस ज़्यादा है। अगर ये तुम्हारा पी टू है, ये अगर पी वन है, तो चेक करो क्या पी टू की वैल्यू ज़्यादा है क्या पी वन से। अगर पी टू के लिए अगर ज़्यादा होती पी वन से, तो इसका मतलब ये डिस्टेंस जिस बाइसेक्टर का था वो जो बाइसेक्टर बनेगा वो ऑब्ट्यूस Angle Bisector बनना चाहिए, सीधी सी बात है, सही है। तो बस हमको डिस्टेंस चेक करना है कौन सा ज़्यादा है कौन सा कम है। तो उसके लिए मैंने क्या किया कि इस बाइसेक्टर के ऊपर का ये एक पॉइंट ले लिया, मतलब, आ, लाइन के ऊपर का एक पॉइंट ले लिया। अब पॉइंट लेना है तो मेरी मर्जी है कौन सा पॉइंट ले लूँ, जो ईजी हो सकता है उतना ईजी कर लेता हूँ मैं। तो क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू रख देंगे जीरो, जब एक्स की वैल्यू रख देंगे जीरो तो वाई की वैल्यू कितना आ जाएगा, देखो इसमें ये आ जाएगी टू, मतलब पॉइंट मिल गया मुझे कितना जीरो कोमा टू, ठीक है। तो अब हमको क्या करना है कि इन दो लाइन के बीच का डिस्टेंस बनाना है जीरो कोमा टू से। तो पॉइंट है हमारे पास जीरो कोमा टू और ये जो bisector B one B bisector B two है उसके बीच का डिस्टेंस निकालना है। इस पॉइंट से लेकर इस लाइन तक का डिस्टेंस बोलो कितना आएगा, ये आएगा जीरो, ये आएगा फोर्टीन और ये आएगा minus forty one divide by ये आएगा अंडर रूट ऑफ नाइन का स्क्वायर प्लस आ जाएगा सेवन का स्क्वायर। ये होगा तुम्हारा, ये डिस्टेंस हो गया जीरो कॉमा टू से इस बाइसेक्टर के बीच का। अब दूसरा डिस्टेंस देख लो, इस जीरो कॉमा टू से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस कितना आना चाहिए, ये तो जीरो हो जाएगा, सेवन इंटू एक्स और नाइन इंटू टू मतलब होगा एटीन और माइनस हो जाएगा थ्री डिवाइड बाय होगा अंडर रूट ऑफ सेवन का स्क्वायर और नाइन का स्क्वायर, सेवन स्क्वायर और नाइन स्क्वायर ऐसा होगा, ठीक है। तो आप देख लो कौन सा डिस्टेंस ज़्यादा है और कौन सा डिस्टेंस कम है। क्या आपको दिखाई दे रहा है क्या कि ये डिस्टेंस ज़्यादा होना चाहिए? क्यों? क्योंकि नीचे तो दोनों की क्वांटिटी सेम ही है। अब ऊपर का मैटर करेगा किसका अमाउंट ज़्यादा है, ये तो होगा minus fourteen minus forty one, तो शायद ये फिफ्टी फाइव होगा और माइनस है, मॉड उड़ा देना है, वैसे भी मॉड है मतलब पॉजिटिव लेना है। ऊपर फिफ्टी फाइव के बराबर है, यहाँ पे फिफ्टीन के बराबर है, तो सीधी सी बात है कि ये डिस्टेंस ज़्यादा है ये इस डिस्टेंस से। तो इसका मतलब ये यहाँ पे ये जो डिस्टेंस है, ये जिस लाइन तक का डिस्टेंस है ये ज़्यादा है तो ये जो लाइन होगा वो हमारा क्या होना चाहिए, ऑब्ट्यूस Angle Bisector होगा। मतलब ये किसके बीच का डिस्टेंस था, ये पॉइंट और ये लाइन के बीच का था, तो बस ये होगा तुम्हारा ऑब्ट्यूस Angle Bisector. देखो इधर से वही डिस्टेंस ज़्यादा आया और इधर से एंगल से भी हमने पहले डिसाइड किया था कि ये ऑब्ट्यूस Angle Bisector ही है, बराबर क्या। तो एंगल से भी पता चल जाएगा मुझे या फिर डिस्टेंस से भी पता चल जाएगा कि ये Angle Bisector या ऑब्ट्यूस का है या एक्यूट का है, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है आप लोगों को? ओके, तो ये दो तरीके थे हमको Angle Bisector डिसाइड करने के लिए। ओके, अब इसके बाद एक और है इसमें कंटेंट, मतलब Bisector containing one comma two, ये तुमको निकालना है। तो वो कैसे निकालेंगे वो देख लेते हैं, ठीक है। तो ये होगा तुम्हारा ये प्रॉब्लम। अब तुमको Bisector containing one comma two निकालना है, तो तुम क्या करोगे, पहले तो इसका बाइसेक्टर के लिए बना लोगे, तो कितना होगा, फोर एक्स होगा प्लस होगा थ्री वाई माइनस हो जाएगा सिक्स और टोटल डिवाइड बाई नीचे कितना आएगा, फोर का स्क्वायर आएगा प्लस हो जाएगा थ्री का स्क्वायर। ये होगा डिस्टेंस तुम्हारा एक, मतलब ये मॉड लगा दो इसमें। फिर दूसरा क्या आएगा, फाइव एक्स होगा, फिर होगा ट्वेल्व इंटू वाई माइनस हो जाएगा नाइन, डिवाइड बाई कितना आएगा, अंडर रूट ऑफ हो जाएगा फाइव का स्क्वायर प्लस हो जाएगा ट्वेल्व का स्क्वायर। ये होगा दूसरा डिस्टेंस तुम्हारा, मतलब ये होगा तुम्हारा Angle Bisector के इक्वेशंस। अब तुमको करना क्या है कि वन कोमा टू इसके अंदर रख देना है और वन कोमा टू इसके अंदर रख देना है और उसके अकॉर्डिंग उसका मॉड उड़ा देना है। तो मॉड उड़ा देने का सेंस क्या हो रहा है कि वन कोमा टू जब इसमें रख दिया तुमने तो ये फोर होगा और ये होगा कितना सिक्स, तो ये माइनस सिक्स प्लस सिक्स, तो ये आपस में कैंसिल हो गया, तो ये ये टा मतलब फोर आ जाएगा, मतलब ये पॉजिटिव है, पॉजिटिव अगर है तो बस मॉड का तो चुपचाप निकल ही जाना है उसको। तो फोर एक्स प्लस होगा थ्री वाई माइनस सिक्स और डिवाइड बाई कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा फाइव और इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, ये वन कॉमा टू इसमें रख दो, कितना आ जाएगा, देखो ये, ये फाइव होगा, ये ट्वेल्व इंटू टू मतलब हो जाएगा ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर माइनस नाइन यही पॉजिटिव वैल्यू है, तो ये भी पॉजिटिव आ गया। तो बस यहाँ पे भी क्या होगा कि ये प्लस से ही रिप्लेस होगा, तो twelve x five x plus हो जाएगा ट्वेल्व वाई माइनस नाइन और डिवाइड बाई कितना आ जाएगा यहाँ पे, ये थर्टीन आ जाएगा। तो ये जो इक्वेशन है इसको सॉल्व कर लो, ये इक्वेशन के अंदर क्या होगा तुम्हारा, ये, अ, बाइसेक्टर कंटेन करे, मतलब वन कोमा टू पॉइंट कंटेन करेगा, ठीक है। तो वन कोमा टू ये कंटेन करने वाला बाइसेक्टर जो है वो ये है। ओके, अब इस वाले क्वेश्चन में बोला नहीं है, लेकिन ऐसा बोला जा सकता है कि जो वन कोमा टू जो कंटेन कर रहा है, करने वाला बाइसेक्टर जो है ना, वो बाइसेक्टर एक्यूट Angle Bisector है फिर ऑब्ट्यूस Angle Bisector है, ऐसा भी बोला जा सकता है। मतलब Bisector containing one comma two जो है वो तो ये बन गया, इसको सॉल्व कर लो तो ये तो Angle Bisector बन जाएगा, लेकिन ये जो Angle Bisector है वो एक्यूट Angle Bisector है या फिर ऑब्ट्यूस Angle Bisector है, वो भी बताने के लिए बोला जाता है।
तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा फिर, फिर से तुमको ये जो बाइसेक्टर आएगा उसका डिस्टेंस निकालना पड़ेगा, एंगल निकालेंगे, निकालेंगे किसी एक लाइन के बीच का और इस, इसके बीच का, और वहाँ से एंगल से पता कर सकते थे या फिर डिस्टेंस से पता कर सकते थे। जैसे कि मान लेते कि अभी इसमें क्या आ रहा है कि ये पॉइंट रखने से दोनों साइड पे प्लस प्लस का साइन आ रहा है, तो प्लस साइन वाला जो एंगल बाइसेक्टर था हमने ऑलरेडी बता दिया था कौन सा था, है ना। ये प्लस साइन लेने से हमारा जो एंगल बाइसेक्टर आ रहा था कौन सा आ रहा था, देखो यहाँ पे सवाल कहाँ पे, यहीं पे इसी में किया था ना, हाँ इसी में किया है, ऊपर किया शायद। तो प्लस साइन लेने से हमारा जो एंगल बाइसेक्टर आ रहा था कौन सा आ रहा था, देखो ये प्लस साइन लेने से ये वाला आ रहा था जो कि ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर था। तो इसका मतलब तो ये जो पॉइंट कंटेन करेगा वन कॉमा टू, वो जो बाइसेक्टर होगा कौन सा होना चाहिए, ये ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर में ये जो वन कॉमा टू पॉइंट है वो कंटेन कर रहा है, बराबर। क्या कैसे पता चला, इसमें हमने प्लस साइन लगा के जो एंगल बाइसेक्टर कर निकाला वो उसमें वन कॉमा टू कंटेन कर रहा है, और प्लस साइन निकाल लगा के जब जो हमने बाइसेक्टर निकाला था वो तो है ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर, तो इसका मतलब वन कॉमा टू जो है ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर में कंटेन करेगा, ये भी मुझे पता चला। ठीक है, एक और प्रॉब्लम कर लेते हैं हम लोग, कौन सा, ओरिजिन जिस वाले बाइसेक्टर में है वो वाला निकाल लेते हैं हम लोग, ओरिजिन कंटेन करने वाला, ओरिजिन कंटेन करने वाला बाइसेक्टर निकाल लेते हैं। तो ओरिजिन बाइस कंटेन करने वाला बाइसेक्टर निकालने के लिए तुमने ओरिजिन यहाँ पे रख दिया, मतलब जीरो यहाँ पे रख दिया, जीरो यहाँ पे रख दिया, तो कितना आया माइनस सिक्स। तो माइनस सिक्स को पॉजिटिव करना पड़ेगा, इसलिए तुमको माइनस से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा यहाँ पे। तो ये फोर एक्स होगा, प्लस हो जाएगा थ्री वाई, और ये माइनस सिक्स डिवाइड बाई कितना आना चाहिए, ये तो होगा फाइव इक्वल्स टू ओरिजिन यहाँ पे रख दिया जीरो कॉमा जीरो, तो ये इसमें जीरो रख दिया, इसमें जीरो रख दिया, यहाँ पे शायद प्लस नाइन था ना, प्लस नाइन था, हाँ प्लस नाइन था। अच्छा ऊपर वाले में कोई चेंजेस तो नहीं हुआ ना, इसमें कोई चेंज नहीं होगा वैसे देखो, क्योंकि वन कॉमा टू रख दो तो ये हमेशा पॉजिटिव आएगा, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं, बस यहाँ पे प्लस लगा दो तो ये ऊपर वाला हमेशा पॉजिटिव है, कोई दिक्कत भी नहीं है। ठीक है, तो आप देखो यहाँ पे जब हमने क्या रख दिया कि ओरिजिन इसके अंदर रख दिया तो प्लस नाइन आया, प्लस नाइन आया मतलब इसका तो प्लस आ गया, तो मॉड को तो चुपचाप ही निकाल दो, तो फाइव एक्स प्लस हो जाएगा ट्वेल्व वाई और प्लस नाइन, और नीचे कितना आना चाहिए थर्टीन आ जाना चाहिए। तो ये जो एंगल बाइसेक्टर है उसके अंदर ओरिजिन कंटेन कर रहा है। ठीक है, तो ये एंगल बाइसेक्टर कैसे आ गया, देखो बस यहाँ पे माइनस लग गया, एक्स्ट्रा माइनस लग गया, मतलब ऊपर वाले जो इक्वेशन आए थे प्लस और माइनस में से जो माइनस वाला साइन था उसमें ये आ रहा है इक्वेशन, उसमें आ रहा है, मतलब माइनस अगर साइन ले लेता हूँ मैं तो उसमें क्या आ रहा है कि ओरिजिन कंटेन कर रहा है, और माइनस लेने से क्या आ रहा था कि एक्यूट एंगल बाइसेक्टर आ रहा था। इसका मतलब ओरिजिन जो है हमारा किसमें कंटेन करेगा, एक्यूट एंगल बाइसेक्टर में कंटेन कर रहा है, एक्यूट एंगल बाइसेक्टर के अंदर हमारा ओरिजिन कंटेन करेगा। क्या ये चीज़ समझ में आ रही है क्या? मतलब आपको बाइसेक्टर कंटेनिंग पॉइंट भी बोला जा सकता है, या फिर ये जो पॉइंट है वो कंटेन करने वाला बाइसेक्टर एक्यूट है या फिर ऑब्ट्यूस है वो भी बताने के लिए होता है। ठीक है, तो इसका मतलब तुम पहले तो निकालोगे वो कंटेन करने वाला बाइसेक्टर, उसके बाद वो माइनस लगाने के बाद वाला जो पॉइंट है वो एक्यूट Angle Bisector या फिर ऑब्ट्यूस Angle Bisector वो निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो थोड़ा सा लंबा पड़ सकता है इस मेथड से, इसलिए हम लोग क्या कर रहे हैं कि दूसरी मेथड यूज़ कर रहे हैं। कौन सी मेथड यूज़ कर रहे हैं कि पहले तो तुम ओरिजिन कंटेन करने वाला एक हमने बोला था कि इसको पॉजिटिव कर लो। पॉजिटिव अगर करोगे तो क्या होगा कि ये पॉजिटिव अगर होगा तो हमको आपको हमेशा पता चलेगा कि ये ओरिजिन कंटेन करने वाला जो बाइसेक्टर आएगा वो प्लस में आएगा। यहाँ पे प्लस में नहीं आया ओरिजिन, देखो ओरिजिन कंटेन करने वाला जो बाइसेक्टर वो प्लस में नहीं आया। क्यों नहीं आया यहाँ पे? क्योंकि यहाँ पे हमने सी वन को पॉजिटिव नहीं किया था। अगर सी वन को पॉजिटिव कर लेते तो क्या हो जाता है equation minus four x plus minus three y और प्लस सिक्स हो जाता, तो मतलब ये माइनस इसके अंदर आ जाता, इसलिए वो प्लस में आ जाता। मतलब अगर तुमने minus four x minus three y plus six equal zero ये इक्वेशन अगर यूज़ कर लेते हैं और five x plus twelve y plus nine अगर इक्वल टू यूज़ कर लेते तो उस वाले केस में क्या हो जाता कि तुम्हारा जो इक्वेशन है कुछ इस टाइप का बन जाता है ये कि माइनस थ्री एक्स बन जाता ये, माइन मतलब माइनस फोर एक्स बन जाता, माइनस थ्री वाई बन जाता और प्लस सिक्स इक्वल जीरो, मतलब सी वन इसमें पॉजिटिव हो गया, इसमें तो ये पॉजिटिव ही है वैसे, तो five x plus twelve y plus nine equal zero. अब यहाँ पे तुम अगर Angle Bisector निकाल लेते इसके, इस इक्वेशन के अगर Angle Bisector निकाल लेते तो क्या हो जाता है कि ओरिजिन कंटेन करने वाला बाइसेक्टर हमेशा प्लस साइन में आ जाता, ठीक है। वो तो यहाँ से पता चल रहा है आपको, क्योंकि जब ये माइनस इधर मल्टीप्लाई करो तो minus four x minus three y plus six हो रहा है, ये माइनस इसके अंदर आ जाएगा, बस ये माइनस इसके अंदर आ गया तो उस वाले, उस वाले केस में प्लस में आ जाता। सही है, समझ में आ रही बात आपको? ठीक है। तो ये इस वाले मेथड से थोड़ा सा ये कॉम्प्लिकेटेड है कि Angle Bisector वो ऑब्ट्यूस एंगल मतलब ये जो पॉइंट कंटेन कर रहा है वो ऑब्ट्यूस में करेगा एक्यूट में करेगा, वो थोड़ा सा इसमें दिक्कत है। अब दूसरी मेथड से क्या हो सकता है कि ये बहुत ईजीली हो समझा सकते हैं हम लोग, मतलब शॉर्टकट मेथड एक है हमारा एक्यूट Angle Bisector और ऑब्ट्यूस Angle Bisector निकालने के लिए, और उधर से हम लोग सब कुछ ईजीली बना सकते हैं। तो क्या है वो चीज़ वो देख लो, ए वन एक्स है plus b one y plus c one equal zero एक इक्वेशन है, a two x plus b two y plus c two equal to zero एक दूसरा इक्वेशन है। अगर मुझे क्या करना है कि एक्यूट Angle Bisector और ऑब्ट्यूस Angle Bisector निकाल देना है तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले जो कॉन्स्टेंट्स हैं, मतलब शॉर्टकट मेथड से मैं बोल रहा हूँ, सी वन और सी टू, ये जो कॉन्स्टेंट्स है सी वन इसको भी पॉजिटिव कर लो एंड जो सी टू है इसको भी पॉजिटिव कर लो, ठीक है। सी वन को पॉजिटिव कर लिया, सी टू को पॉजिटिव कर लिया, ये तुम्हारा पहला स्टेप था। अगर सी वन सी टू को पॉजिटिव नहीं कर रहे हो तो ये मेथड काम नहीं करेगी, ठीक है। तो सी वन सी टू को तुमने पॉजिटिव कर दिया। इसके बाद, इसके बाद क्या करना है, सी वन सी टू को पॉजिटिव करने के बाद अब आपको करना क्या है कि इसके बाइसेक्टर्स निकालना दूसरे स्टेप में। तो स्टेप सेकेंड में क्या करेंगे हम लोग, बाइसेक्टर्स निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, a one x plus b one y plus c one और डिवाइड बाय कितना आएगा, अंडर रूट ऑफ हो जाएगा ये ए वन का स्क्वायर प्लस हो जाएगा बी वन का स्क्वायर। इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू कितना हो जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी ये two x plus b two y और होगा ये सी टू और total divide by total divide by कितना आ जाएगा ये, ये होगा अंडर रूट ऑफ ये टू का स्क्वायर और होगा ये बी टू का स्क्वायर, सही है। तो इसका जो मॉड वैल्यू है और इसका जो मॉड वैल्यू है अगर कंपेयर करेंगे तो ये जो इक्वेशंस आएँगे ये होंगे Angle Bisectors के। ध्यान रखने वाली बात ये है, अभी तक पहले वाले चीज़ों में और इस वाले में क्या चीज़ में डिफरेंस क्या आ रहा है कि ये जो कॉन्स्टेंट्स होंगे वो हमेशा ही पॉजिटिव है, ठीक है, ये हमेशा पॉजिटिव है क्योंकि हमने पॉजिटिव कर लिया है, ठीक है। कांस्टेंट अगर पॉजिटिव है और Angle Bisector कंटेनिंग ओरिजिन अगर निकालना है तो बस ये प्लस और माइनस जो था ना उसके बदले तुम क्या निकाल क्या, क्या लगा दो, वहाँ पे बस प्लस लगा दो तो काम हो जाएगा। समझ में मेरी बात आपको? ये अगर मैं मॉड उड़ा दे रहा हूँ तो क्या आएगा यहाँ पे प्लस और माइनस आएगा, ये प्लस और माइनस आएगा। और जबकि ये सी वन सी टू अगर पॉजिटिव है तो Angle Bisector कंटेनिंग ओरिजिन अगर चाहिए तो बस यहाँ पे प्लस और माइनस के बदले सिर्फ प्लस लगा दो तो उसमें ऑलवेज हमारा क्या आएगा, ओरिजिन कंटेन करेगा, ठीक है। लेकिन मुझे क्या चाहिए, एक्यूट Angle Bisector और ऑब्ट्यूस Angle Bisector अगर चाहिए तो मैं स्टेप थ्री में वो डिसाइड करूँगा कि एक्यूट Angle Bisector कौन सा होगा, ऑब्ट्यूस Angle Bisector कौन सा होगा। तो तुम सी वन सी टू को पॉजिटिव होने के बाद, सी वन सी टू को पॉजिटिव होने के बाद वाले इक्वेशन में, मतलब वही इक्वेशन तुम यहाँ पे यूज़ कर रहे हो। अब उसी इक्वेशन में तुमको क्या करना है कि ये जो ए वन है, यहाँ पे ए वन है और यहाँ पे ए टू है, उसको उसका प्रोडक्ट निकाल देना है, ए वन इंटू ए टू। फिर ये जो बी वन है और यहाँ पे बी टू है, इन दोनों का ही प्रोडक्ट कर देना है, बी वन और बी टू, इन दोनों का प्रोडक्ट, इन दोनों की एडिशन को तुमको डिसाइड करना है कि कितना आएगा, ये एडिशन कितना आ रहा है, ठीक है। अगर ये एडिशन एक तो ग्रेटर देन जीरो हो सकती है, मतलब पॉजिटिव हो सकती है, या फिर लेस देन जीरो हो सकती है, या फिर ये एग्जाम से जीरो हो सकता है। अगर ये जीरो हो गया तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो दो लाइन्स है ये परपेंडिकुलर लाइन्स होंगे, जो दो लाइन्स है एल वन एल टू क्या होंगे, ये परपेंडिकुलर लाइन्स होंगे। तो अगर ये परपेंडिकुलर लाइन्स है तो इसका मतलब यहाँ पे ना एक्यूट एंगल बनेगा ना ऑब्ट्यूस एंगल बनेगा, दोनों बाइसेक्टर्स मतलब परपेंडिकुलर के बाइसेक्टर बनेंगे वो तो। तो बस यहाँ पे तो कोई एक्यूट और ऑब्ट्यूस की बात नहीं आ रही है, ठीक है। हाँ, अगर ये क्या हो जाता है कि इसका आंसर अगर ग्रेटर देन जीरो होता है और लेस देन जीरो होता है तब जाके एक्यूट Angle Bisector क्या आएगा और ऑब्ट्यूस Angle Bisector क्या आएगा वो हम लोग बता सकते हैं। और उस वाले केस में क्या, अगर A one A two plus B one B two का साइन ये ग्रेटर देन जीरो है, मतलब ये अगर पॉजिटिव होता है, ये अगर पॉजिटिव होता है तभी जाके, मतलब ग्रेटर देन जीरो होता है मतलब पॉजिटिव प्लस साइन में आ जाना चाहिए। तो उस केस में यहाँ पे मतलब ये वन ये ये प्लस ये ये प्लस और माइनस है ना, वहाँ के अंदर अगर मैं निगेटिव यूज़ कर लेता हूँ, निगेटिव यूज़ कर लेता हूँ कि अब A one A two plus B one B two का साइन अगर पॉजिटिव है, ग्रेटर देन जीरो है मतलब प्लस है, तब जाके क्या होगा कि अगर मैं यहाँ पे अगर निगेटिव यूज़ कर लूँ तो जो इक्वेशन आएगा वो आएगा एक्यूट Angle Bisector का, और प्लस अगर यूज़ कर लेता हूँ तो ये आ जाएगा इसका ऑब्ट्यूस Angle Bisector का।
क्लियर है ये चीज़? मतलब यहाँ पे प्लस आ गया और माइनस यूज़ किया हमने तो ये जो इक्वेशन आएगा एक्यूट आएगा और प्लस आएगा तो ये ऑब्ट्यूस Angle Bisector होगा। और वही केस में अगर क्या होता था कि A one A two plus B one B two का जो वैल्यू है अगर निगेटिव होता है, मतलब लेस देन जीरो अगर हो जाता है, तो उस वाले केस में अगर मैं यहाँ पे प्लस यूज़ कर लेता हूँ, यहाँ पे अगर प्लस यूज़ कर लेता हूँ तो जो Angle Bisector होगा वो क्या होगा, वो हो जाएगा एक्यूट का। और माइनस अगर यूज़ कर लेता हूँ तो क्या होना चाहिए, ये हो जाएगा, मतलब यहाँ पे अगर मैंने माइनस यूज़ कर लिया तो जो Angle Bisector होगा वो ऑब्ट्यूस का होगा। याद रखने का बहुत आसान तरीका है, ये जो साइन सिस्टम है A one A two plus B one B two की और ये जो ऑब्ट्यूस Angle Bisector का जो साइन सिस्टम है एग्जैक्ट सेम होगा। मतलब अगर A one A two plus B one B two का साइन प्लस है और हमने यहाँ पे प्लस यूज़ कर लिया तो ये जो Angle Bisector होगा वो हमेशा ऑब्ट्यूस Angle Bisector होगा। और अगर यहाँ पे अगर माइनस हो जाए, हो जाएगा ये, या अगर ये माइनस हो रहा है A one A two plus B one B two का, और अगर वही साइन मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया तो ये भी ये क्या होगा कि ऑब्ट्यूस Angle Bisector का भी होगा, बराबर क्या। मतलब ये जो साइन सिस्टम है वो डायरेक्ट यहाँ पे यूज़ करके हम लोग ऑब्ट्यूस Angle Bisector निकाल सकते हैं और उसके अपोजिट क्या होगा, एक्यूट Angle Bisector होगा। समझ में आ रही बात आपको? और जो अगर समझ में आते कि A one A two plus B one B two का वैल्यू अगर ग्रेटर देन जीरो है, मतलब पॉजिटिव है, तो ओरिजिन किसमें आ जाएगा, ओरिजिन आ जाएगा ऑब्ट्यूस Angle Bisector में। क्यों? क्योंकि ये तो सी वन सी टू अगर पॉजिटिव है तो बस यहाँ पे प्लस जो साइन आएगा उसी में तो ओरिजिन आएगा। अगर ये A one A two plus B one B two का साइन मतलब, अ, वैल्यू ग्रेटर देन जीरो अगर होता है, मतलब प्लस अगर हो जा-, हो जाता है तो प्लस साइन में ही तुम्हारा क्या आएगा, अ, ओरिजिन आएगा। और प्लस साइन इसके लिए किसके लिए आ रहा है, ऑब्ट्यूस एंगल के लिए आ रहा है। मतलब हमारा ओरिजिन ऑब्ट्यूस Angle Bisector में कंटेन करेगा इस वाले केस में, A one A two plus B one B two की वैल्यू अगर ग्रेटर देन जीरो होती तो। और अगर A one A two plus B one B two की वैल्यू अगर लेस देन जीरो होती है तो उस वाले केस में, उस वाले केस में हमारा जो Angle Bisector है, मतलब ओरिजिन किसमें कंटेन करेगा, एक्यूट एंगल में कंटेन करेगा, क्योंकि प्लस के लिए ये साइन आ रहा है, मतलब एक्यूट Angle Bisector आ रहा है, सही है। प्लस के लिए एक्यूट Angle Bisector आ रहा है, मतलब ओरिजिन उसमें कंटेन करेगा, एक्यूट Angle Bisector में कंटेन करेगा। ठीक है, समझ में आ रही बात आपको? तो बस ये वाला भी हम लोग ये जो प्रॉब्लम था हमारा यहाँ से इस मेथड से भी कर लेते तो आपको और ज़्यादा क्लैरिटी आ जाएगी। ठीक है, ओके, तो ये क्वेश्चन कर लेते हैं ये शॉर्टकट मेथड से। तो सबसे पहले हमको करना क्या पड़ेगा कि ये जो सी वन सी टू है इसको पॉजिटिव करना पड़ेगा। तो ये माइनस सी सिक्स दिख रहा है, इसको ये माइनस में आ गया, इसका मतलब इसको तुमको निगेटिव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो तुम्हारा जो पहला लाइन बनेगा minus four x minus three Y और ये होगा प्लस सिक्स और इक्वल्स टू जीरो, ये पहली लाइन। दूसरी लाइन क्या है तुम्हारे पास, यहाँ पे ये ऑलरेडी प्लस में है तो इसमें कुछ तुमको ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। ये ट्वेल्व फाइव एक्स प्लस हो जाएगा ट्वेल्व वाई और प्लस नाइन और इक्वल्स टू जीरो, ये तुम्हारा सेकेंड लाइन है। अब तुमको करना क्या है कि एंगल बाइसेक्टर्स निकाल देना है। इनके अगर Angle Bisector निकाल देना है तो तुम क्या करोगे, ये माइनस फोर एक्स मतलब ये जो चेंजेस कर चुके हो उसी को तुमको यहाँ पे यूज़ करना है, मतलब Angle Bisector निकालते हुए इसी इक्वेशन को यूज़ करना है, ओरिजिनल इक्वेशन को नहीं, मतलब इस इक्वेशन को यहाँ पे यूज़ नहीं करना है।
तो जो साइन चेंज किया तुमने वही इक्वेशन यूज़ कर लो। तो यहाँ पे कितना आएगा, फोर का स्क्वायर और थ्री का स्क्वायर होगा ट्वेंटी फाइव में डायरेक्ट लिख देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे प्लस और माइनस आ जाएगा, यहाँ पे फाइव एक्स आ जाएगा, प्लस हो जाएगा ट्वेल्व वाई, प्लस हो जाएगा नाइन और डिवाइड बाई कितना आ जाएगा, ये अंडर रूट ऑफ हो जाएगा कितना, वन सिक्सटी नाइन होगा ये, ठीक है। तो ये इक्वेशन तुम्हारा बन गया। अब यहाँ पे प्लस साइन और माइनस साइन लेने के बाद कौन सा बाइसेक्टर आएगा ये अगर तुमको दिखाना है तो तुमको जाना पड़ेगा A one A two B one B two के वैल्यू के पास। मतलब ये जो वैल्यू है माइनस फोर किससे मल्टीप्लाई करोगे तुम, फाइव से, कितना आ गया माइनस फोर इंटू होगा फाइव, ये एक वैल्यू। फिर ये जो माइनस थ्री है इसको मल्टीप्लाई करोगे ट्वेल्व से, तो कितना होगा ये, ये होगा प्लस माइनस थ्री इंटू हो जाएगा ट्वेल्व। अब देख लो ये दोनों के ये वैल्यू निगेटिव है, ये वैल्यू भी निगेटिव है, मतलब ये आ गया तुम्हारा साइन इसका निगेटिव। तो तुमको अगर एक्यूट एंगल का बाइसेक्टर चाहिए और ऑब्ट्यूस एंगल का बाइसेक्टर चाहिए तो ये जो साइन आ रहा था वो जैसे कि वैसे यहाँ पे दे दो, मतलब यहाँ पे अगर दे रहे हो तो ये जो एंगल बाइसेक्टर बनेगा किसका आएगा, ऑब्ट्यूस एंगल का आएगा, और उसके अपोजिट का क्या आएगा कि प्लस में आएगा, मतलब एक्यूट का प्लस में आ जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि तुमको अगर ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर का अगर इक्वेशन चाहिए तो वो इक्वेशन कैसे होगा, माइनस फोर एक्स माइनस होगा थ्री वाई प्लस होगा सिक्स, ये ट्वेल्व को तुम इधर मल्टीप्लाई कर लो, मतलब ये थर्टीन को इधर मल्टीप्लाई कर लो, और यहाँ पे आएगा माइनस यूज़ करना पड़ेगा तुमको, माइनस फाइव एक्स प्लस हो जाएगा फाइव एक्स प्लस हो जाएगा ट्वेल्व वाई प्लस नाइन। ये जो इक्वेशन है तुम्हारा किसका है, ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर का है। क्यों? क्योंकि इसका इस, इस टर्म का साइन कितना है, नेगेटिव था, इसका मतलब वो साइन सेम साइन यहाँ पे यूज करना पड़ेगा, तो तुमको क्या आ जाएगा, वो इक्वेशन आएगा ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर का। और इसके जो अपोजिट आएगा मतलब कैसे, थर्टीन इंटू होगा minus four x minus three y plus होगा सिक्स और इक्वल्स टू कितना आना चाहिए, यहाँ पे अगर मैंने प्लस साइन यूज़ कर लिया तो, तो फाइव इंटू होगा five x plus twelve y plus nine, ये जो इक्वेशन होगा ये हो जाएगा एक्यूट एंगल बाइसेक्टर का। क्या ये आपको समझ में आ रहा है क्या? ठीक है, अगर एंगल बाइसेक्टर कंटेनिंग ओरिजिन चाहिए तो यहाँ पे तो प्लस ही लिखा हुआ है, यहाँ पे प्लस लिखा है, तो ये दोनों जोड़ रख दिया तो ये इसका जो मॉड होगा वो प्लस रिप्लेस होगा, इसका मॉड भी प्लस रिप्लेस होगा। और हमने ऑलरेडी बोल दिया कि सी वन सी टू अगर पॉजिटिव होता है तो एंगल बाइसेक्टर कंटेनिंग ओरिजिन क्या हो जाएगा, जिसमें प्लस साइन आ जाता है उसमें कंटेन करता है। ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा कि इसमें प्लस तुमने यूज़ कर लिया है तो यही क्या करेगा, कंटेन करेगा ओरिजिन को। ये वाला जो बाइसेक्टर है वो कंटेन करेगा ओरिजिन को। इसका मतलब ये होगा कि वो ओरिजिन को कंटेन करने वाला जो बाइसेक्टर है वो कैसा है, एक्यूट एंगल बाइसेक्टर है। तो यहाँ पे तुमको एक्यूट एंगल बाइसेक्टर में ओरिजिन कंटेन कर रहा है और ऑब्ट्यूस एंगल में कंटेन कर रहा है, ये निकालने के लिए ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ा।
ठीक है ना, क्योंकि डायरेक्ट तुमको पता ही था कि ये सी वन सी टू को पॉजिटिव करने के बाद प्लस जिसमें आएगा उसमें ओरिजिन को कंटेन होता है। ये आपको मतलब ज़्यादा मतलब ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ी यहाँ पे, सही है। तो ये इसका फ़ायदा पड़ेगा आपको, यहाँ से तुम बता सकते हो। और वैसे Angle Bisector containing अगर वन कोमा टू चाहिए तो बस वही करो, ये मॉड को यहाँ से उठा के प्लस और माइनस लगा, मतलब ये लगा, मतलब प्लस और माइनस को उठा के क्या लगा दो, आ, पहले तो लगा दो, आ, क्या बोलते हैं उसको, मॉड, फिर बाद में वन कोमा टू रख दो इसके अंदर। वैसे तो उधर भी तो वही कर रहे थे, है ना, उस वाले मेथड से तो वही कर रहे थे ना, यही तो कर रहे थे कि उसमें रख के ही चेक कर रहे थे हम लोग, ठीक है। तो इधर से वही करेंगे, लेकिन बस हम क्या, क्या चेंज किया है कि बस यहाँ पे सी वन सी टू को पॉजिटिव कर दिया बस ऐसे। अब क्या कर लेते हैं, यहाँ पे वन कोमा टू किस, किस बाई सेट किसमें आ रहा है वो अगर निकालना है तो वन कोमा टू यहाँ पे रख दिया, तो वन जब यहाँ पे रख देंगे तो ये माइनस फोर होगा, यहाँ पे माइनस सिक्स होगा, तो minus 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 plus cancel हो जाएगा। इसका मतलब ये होगा माइनस से रिप्लेस हो जाएगा ये, तो इसका मतलब minus four x minus three y plus हो जाएगा सिक्स डिवाइड बाई ये होगा फाइव और इक्वल्स टू, जब यहाँ पे वन कोमा टू इसमें रख दें तो ये तो सारे के सारे पॉजिटिव ही है, तो ये होगा फाइव एक्स प्लस हो जाएगा ट्वेल्व वाई प्लस होगा नाइन और डिवाइड बाई कितना आ जाएगा थर्टीन। ये इक्वेशन हो गया। मतलब क्या हुआ तुम्हारा कि ये इक्वेशन माइनस साइन लगाने से आ रहा है। देखो ये माइनस साइन इधर ले लो या फिर इधर ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब इस जगह पे अगर मैंने माइनस साइन ले लिया तो उसके अंदर वन कोमा टू कंटेन कर रहा है, और वो कौन सा है, वो है ऑब्ट्यूस Angle Bisector. तो यहाँ से पॉइंट कौन से में कौन पॉइंट कंटेन करने वाला Angle Bisector जो है ऑब्ट्यूस है और एक्यूट है, वो निकालना बहुत आसान है यहाँ से। समझ में आ रही है, समझ में आ रही है क्या बात आपको? तो ऐसे तुम निकाल सकते हो Angle Bisector containing points, ठीक है। और उसका टाइप भी बता सकते हो कि एक्यूट Angle Bisector था, ये ऑब्ट्यूस Angle Bisector था, वो भी पता कर सकते थे, ठीक है। तो ये है Angle Bisector पूरा। ये आपको मिलेगा वेक्टर थ्री डी के प्लेन वाला सेक्शन जब आएगा तो उसमें भी ये जैसे कि वैसे ही आएगा, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप इसके प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। अच्छा एक और चीज़ मुझे याद आ रही है, वो भी बोल देता हूँ मैं, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे हो जाते हैं जो कि इक्वली इंक्लाइंड लाइन होते हैं। इक्वली इंक्लाइंड लाइन का मतलब, मतलब क्या है कि कोई एक Straight Line दे दिया तुमको और बोलेगा कि इस लाइन को इक्वली इंक्लाइन करने वाली लाइन चाहिए। मतलब इक्वली इंक्लाइन मतलब ये एक लाइन है जो कि ये जो एंगल बनेगा अगर वो थीटा होता है तो ये इधर से एक लाइन बन सकती है जो कि उतना एंगल बनाएगा, थीटा ही बनाएगा। मतलब ये एक लाइन ऐसी बना सकते हैं हम लोग जो कि ये भी अगर एंगल थीटा होता है तो ये दो लाइन जो है एल वन और जो एल टू है, ये बोलते हैं कि ये इस एल लाइन को इक्वली इंक्लाइंड लाइन सही है, इक्वली इंक्लाइंड लाइन्स है। तो अगर ऐसी सिचुएशन हो जाती है तो देख लो ये एल वन एल टू का जो बाइसेक्टर होगा ये एल होगा, एल वन एल टू का जो बाइसेक्टर होगा वो एल होगा। कैसे? ये देखो ये दोनों एंगल सेम हो गए, मतलब क्या होगा कि ये जो पॉइंट है इस लाइन से और इस लाइन के इक्वल दूरी के ऊपर होगा, बराबर क्या? जो इक्वली इंक्लाइंड लाइन्स है एल वन एल टू उसका जो Angle Bisector होगा वो एल होगा। ओके, तो ये इतना था ये बाइसेक्टर के बारे में, इसके क्वेश्चंस कर लो तो ये अच्छे से समझ में आ जाएगा। मिलते हैं अगली क्लास में। जय भारत।